एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक राजस्थान की हस्तकला, यहां से प्रश्न आना पक्का है। फिर आएगा चित्रकला से प्रश्न और हस्तकला से प्रश्न। मतलब ये वो टॉपिक है, अभी जैसे अपने मंदिर कंप्लीट किया, मतलब ये वो टॉपिक है जहां से प्रश्न को आना ही आना पड़ता है, ठीक है। बिल्कुल बेहतरीन टॉपिक स्टार्ट हो चुका है। सभी को वेरी वेरी गुड इवनिंग। अभी अपन 35-40 मिनट के अंदर बहुत ही बेहतरीन टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे भाई, ठीक है। वॉइस क्लियर टकाटक। सभी को प्रणाम, very good evening, God bless you. झंडे गाड़ देंगे अभी का भी। देखो एक छोटा क्वेश्चन बता देता हूं। राजस्थान की एक कला है हस्तकला, एक पढ़ेंगे मैं चित्रकला, वो भी आज ही पढ़ेंगे। हस्तकला की मैं अगर बात करूं तो अगर छोटा प्रश्न आता है कि हस्तकला का तीर्थ किसे कहते हैं, तो भाई जयपुर, ठीक है ना। मतलब ये अपने हाथों से तैयार किए गए छोटा बिजनेस है, ठीक है। बहुत अच्छा इसको बढ़ावा दे रही है सरकार भी, अच्छे अच्छे इनाम देती है, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार प्रमोट करने के लिए भी। हस्तकला केंद्र पूछे तो बोरानाडा जोधपुर, और हस्तकला की आत्मा पूछे तो भाई मीनाकारी जो कला है, अभी अपन पढ़ेंगे मीनाकारी कला कहाँ क्या होती है, मीनाकारी कहाँ की प्रसिद्ध है। बस अभी को भी मुझे ध्यान से सुन लेना, हाथों हाथ याद हो जाएगा, ठीक है। चलो ये तो कोई छोटी बात थी, कोई वन मार्क्स का क्वेश्चन आए तो आ जाए। एक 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 अपन देखते हैं। गोटा किनारी जानते हो, गोटा लेडीज लगाती है, जो अपने होती है ना लेडीज ओढ़नी ओढ़ती है, चुनरियाँ ओढ़नियाँ, उसके गोटा होती है, तो गोटा किनारी लगाती है उसके। गोटा किनारी के प्रकार बहुत बहुत बार पूछे गए हैं। गोटे किनारे के प्रकार तो लंपा, लंपी, किरण और बांखड़ी, ये गोटा के ही प्रकार है। गोटा जानते हो ना, सब गांव के बच्चे सब जानते हैं, सिटी वाले भी जानते हैं। जो ओढ़नी होती है उसका गोटा लगाया जाता है किनारी पर, ठीक है। खंडेला सीकर की गोटा किनारी प्रसिद्ध है, जगह विशेष याद कर लेना। गोटा किनारी कहाँ के प्रसिद्ध? खंडेला सीकर। पैचवर्क जानते हो, अलग अलग रंग के कपड़ों को काट कर आपस में सिलना पैचवर्क कहलाता है। शेखावाटी का पैचवर्क वेरी फेमस है। बात करते हैं गलीचे छपेगा, छपेगा गलीचे कहाँ के प्रसिद्ध है भाई? देखो गलीचे एक्चुअली क्या होता है, जो दरी होती है ना, उस दरी का एक छोटा सा रूप है, ठीक है, बिल्कुल गलीचे। तो गलीचे जो है वैसे तो प्रसिद्ध तो टोंक के हैं, लेकिन बीकानेर व जयपुर की जेल में भी गलीचे बनाए जाते हैं। जो कैदी होते हैं ना, कैदी, कैदियों से काम करवाया जाता है, ठीक है ना। गलीचे बनाते हैं बहुत शानदार, और कैदी आराम से बैठे बैठे नो टेंशन काम करते हैं, ठीक है। तो बीकानेर व जयपुर की जेल में सुंदर गलीचे बनाए जाते हैं। वैसे प्रसिद्ध जो है ना वो क्या नाम है इसके, जयपुर के प्रसिद्ध है और टोंक के भी प्रसिद्ध। लेकिन गलीचे प्रश्न आएगा तो वो आएगा कि गलीचे कहाँ के प्रसिद्ध है, जयपुर के। वैसे टोंक के भी जो है ना गलीचे प्रसिद्ध है, और बीकानेर व जयपुर की जेल में भी जो है गलीचे बनाए जाते हैं। हर तरह से प्रश्न कैसा भी आए आपको पूछ के आएगा।
छपेगा, छपेगा भाई, छपेगा, ठीक है ना। दरिया कहाँ की फेमस है? दरी जानते हो, नीचे बिछाने वाली, बिल्कुल दरी भाई टांकला जगह पड़ती है नागौर में, ध्यान रखिए टांकला नागौर के, नागौर की दरिया प्रसिद्ध, और सालावास जोधपुर की दरिया प्रसिद्ध, और लवाण दौसा, तीनों जगह इतने इंपॉर्टेंट है। प्रश्न आएगा दरिया कहाँ की प्रसिद्ध है, ऑप्शन रहेंगे सीधा आंसर। नमदे, नमदे टोंक के प्रसिद्ध है, ध्यान रख लेना। देखो कि यहां मैं बात करूं तो गलीचे जयपुर के प्रसिद्ध है, अगर एक ही एक विशेष जगह देखी जाए तो दरिया तीनों की प्रसिद्ध है, नमदे टोंक के प्रसिद्ध है। नमदे एक्चुअली दरी और गलीचे के बीच का सोर्स है, ना तो अपन उसको कहेंगे दरी और ना अपन कहेंगे गलीचा, इन दोनों के बीच के पोर्शन थोड़ा थोड़ा मिक्स करके वो होता है नमदा, होता ये भी बिछाने के काम आता है, ये ध्यान रखें। टोंक के ऊन नहीं होते हैं, आपको पता है ऊन खूब होती है टोंक में, तो इसलिए नमदे वहां के प्रसिद्ध है, है ना, क्योंकि वहां पर आपको पता है अंबिकापुर के अंदर अपना बेड वो भी केंद्र बना हुआ है। जरी व गोटा अगर बात करें तो खैर अपने वैसे कह लिया था कि गोटा तो खंडेला सीकर का प्रसिद्ध है, वही है, लेकिन जयपुर और बिनाई अजमेर, वैसे बिनाई जगह अगर आप देखेंगे अजमेर में, और वैसे देखा जाए तो अगर नई जिले के हिसाब से तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ब्यावर वगैरह भी हो जाएगा, लेकिन वो ब्यावर या अजमेर जब भी कोई जगह आती है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो आपको पता ही है। ब्यावर अजमेर पास में है, भीलवाड़ा शाहपुरा है, नागौर कुचामन डीडवाना है, ये नए जिले बनेंगे तो ऑप्शन दोनों एक साथ नहीं आएंगे, बिल्कुल बेफिक्र रहें। हो सकता है इन चीज़ों में तो पुराने वाली चीज चीज डाल दे, ये भी है। फड़ चित्रण की, पड़ चित्रण की बात करूं, पड़ पड़ तो शाहपुरा भील में जोशी परिवार पड़ चित्रण के लिए जाना जाता है। लाल व हरे रंग का प्रयोग करते हैं पड़ चित्रण में। देवी देवताओं के चित्रण होते हैं, जानते होंगे, एक पर्दा होता है, पड़ या फड़ मान लीजिए, उस पर्दे पर वो जो देवी देवताओं के डायग्राम वगैरह बनाए होते हैं ना, वो उसे बोला जाता है। प्रश्न क्या आएगा कि पड़ चित्रण कहाँ की प्रसिद्ध है, तो शाहपुरा। हालांकि शाहपुरा खुद जिला बन गया अब, इसलिए अलग से भीलवाड़ा नहीं आएगा, शाहपुरा जिला आएगा, ठीक है ना। तो शाहपुरा जिला में है जोशी परिवार, ठीक है। लाल और हरे रंग का प्रयोग करके देवी देवताओं के चित्र बनाते हैं। प्रश्न एक ही है, जोशी परिवार शाहपुरा जिले का पट चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। फिर पिछवैया कहाँ की प्रसिद्ध, सीधे सीधे फैक्ट है, घोट के पी जाना, ढंग से लिख लेना, ठीक है ना, बिल्कुल झंडे गाड़ दोगे, शाबाश। तो पिछवैया नाथ द्वारा राजसमंद की भाई, ठीक है। पिछवैया में होता क्या है, भगवान कृष्ण की लीलाओं को कपड़े पर उतारा जाता है, ठीक है ना। लेकिन उतना सब नहीं, एक ही फैक्ट आएगा, पिछवैया कहाँ की प्रसिद्ध है, नाथ द्वारा राजसमंद। और मांडना, मांडना जानते हो जो लेडीज बनाती है, हालांकि आजकल तो कहाँ बनाते हैं, पहले जो कच्चा आंगन होता था उस फर्श पर दीवारों पर चित्रकारी की जाती है मांडना। अभी भी ग्रामीण परिवेश हमारा संस्कृति या कल्चर देखने को मिल सकता है।
आला गिला जानते होंगे, बीकानेर और शेखावाटी में दीवारें होती है ना, तो उनको लीपते हैं गोबर से, तो थोड़ी गीली हो जाती है, उसे बोला जाता है आला गीला। तो बीकानेर व शेखावाटी में आला गीला प्रसिद्ध है। मथेरण, मथरण बीकानेर, मथेरण बीकानेर, ये आकर्षक भित्ति चित्र होते हैं देवी देवताओं के। भित्ति चित्र का मतलब है दीवारों पर देवी देवताओं के चित्र बनाना मथरण कहलाता है। लेकिन आपसे प्रश्न तो ये आएगा, मथरण कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो मथरण कला बीकानेर की प्रसिद्ध है। इतनी देर तो नॉर्मल क्वेश्चन थे। इस वाले क्वेश्चन को आना पड़ेगा, इस वाले प्रश्न को आना ही पड़ेगा, छपेगा, और मैंने इसको और ज्यादा अपडेट भी कर दिया है। पहली बात तो ये प्रश्न आएगा कि थेवा कला, क्या कह रहे हो भाई, जोधपुर में आंधी आ रही है, बात तो सही है, लेकिन क्या करें, थोड़ा एडजस्ट करो, है ना। शाबाश, वेरी गुड। तो मैं ये कह रहा था कि थेवा कला जो है, थेवा कला के प्रवर्तक है नाथूजी सोनी। पहली बात तो ये प्रश्न आएगा कि थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है, तो आप लिखेंगे प्रतापगढ़ की। देखो कितने प्रश्न आएंगे। थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? प्रतापगढ़ की। थेवा कला के प्रवर्तक कौन है? नाथूजी सोनी। फिर क्या है, एक पर, नाथूजी सोनी है और इसी सोनी परिवार ने आगे थेवा कला को बढ़ाया है। प्रश्न आ चुका है, सोनी परिवार का संबंध किस कला से है? तो सोनी परिवार का संबंध थेवा कला से है, प्रतापगढ़। और एट परसेंट देखा जाए तो थोड़े दिन पहले 2014 में पद्मश्री मिल चुका है महेश राज सोनी को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये करंट का फैक्ट है, ठीक है ना, इसको भी ध्यान रखना। बहुत बेहतरीन प्रश्न आपका आ गया है। हाँ बिल्कुल रखेंगे, आज ऐतिहासिक सीरीज रहेगी rajasthan gk की टॉप, उसमें सारे प्रश्न बता देता हूं, पहले पढ़ के आ जाना। मंदिर से प्रश्न लूंगा, पूरे मंदिरों के प्रश्न लेने वाला हूं, यहां से भी प्रश्न लेने वाला हूं, ढंग से पढ़ के आना, ठीक है, ओके। इसमें रंगों का प्रयोग वैसे ज्यादा हरे रंग का प्रयोग किया जाता है, बट नीले लाल रंगों का भी प्रयोग इसमें थोड़ा थोड़ा किया जाता है। ब्लू पोट्री की मैं बात करूं तो ब्लू पोट्री का दूसरा नाम कामचीनी अपने कल परसों लाइव टेस्ट में भी लिया था। ये एक्चुअली इसमें नीले हरे रंग का प्रयोग किया जाता है, जयपुर की प्रसिद्ध है। बस ब्लू पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की, नीले हरे रंग का प्रयोग किया जाता है। क्वार्ट्ज व चीनी मिट्टी के बर्तन इसमें बनाए जाते हैं, हालांकि चीनी मिट्टी के बर्तन ज्यादा बनाए, चिकनी मिट्टी होती है ना, जैसे कप जैसे बनते हैं वो वाला। और ब्लू पोट्री का मैंने कह भी दिया था ओरिजिन या उद्भव कहाँ से हुआ था, तो ईरान, पर्शिया या फारस कैसे बोल दो, वहां से मुगल लेके आए थे हमारे यहाँ पर। एक बच्चा कल बार बार कमेंट करता, पता नहीं कहाँ से पढ़ के आया है, मान सिंह मान सिंह, अरे मैंने कहा राम सिंह द्वितीय, ठीक है ना, तो वापस उसको क्लियर कर लेना, उस बच्चे का डाउट क्लियर हो जाएगा। राम सिंह द्वितीय के समय जो है ना, ये हमारी ब्लू पोट्री विकसित हुई, ये ब्लू पोट्री का स्वर्ण काल माना जाता है राम सिंह द्वितीय, ठीक है। और वो कारीगर लेके आए थे कालू और चूड़ामन, अगर चाहें तो इतना ले सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने यही लिया था कल कि इसके कलाकार ब्लू पोट्री कृपाल सिंह जी शेखावत साहब, इनको पद्मश्री मिल चुका है 1974 में। हालांकि स्वर्गीय नाथीबाई का भी नाम आता है, वो स्वर्गीय हैं, वो चले गए हैं। और वर्तमान में गोपाल सैनिक अच्छे इसके कलाकार हैं ब्लू पोट्री के। ये वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद में राम सिंह जी इंपॉर्टेंट है और जयपुर इंपॉर्टेंट है, बस, ठीक है। लेकिन इसके साथ में एक और लिख लेना, black pottery. Black pottery Kota की प्रसिद्ध है, blue pottery Jaipur, black pottery Kota. वहां पर क्या किया जाता है, फूलदानों, प्लेटों और मटकों के लिए प्रसिद्ध है ये वाली पोट्री, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। मीनाकारी की मैं अगर बात करूं तो सोने, चांदी व कलात्मक वस्तुओं पर मीना चढ़ाने की कला है। मणि है, मीना मतलब मणि चढ़ाई जाता है, मणि जानते हो ना, लेकिन मेन चीज है मीनाकारी जयपुर की, मुख्य सेंटर जयपुर। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह, मैंने फुल्ली अपडेट कर दिया है, सरदार कुदरत सिंह जी को पद्मश्री मिल चुका है मीनाकारी में उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में। प्रश्न आएगा कि सरदार कुदरत सिंह का संबंध है मीनाकारी से, ठीक है ना, ध्यान रखें। लाहौर से सोलहवीं सदी में मान सिंह प्रथम जयपुर के जो राजा सवाई मान सिंह, उनके द्वारा लाई गई थी मीनाकारी कला को। फिर मैं बात करता हूं भाई टेराकोटा टेरिकोटा की, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मल मोलेला गांव नाथ द्वारा राजसमंद छपेगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है टेराकोटा टेरिकोटा। कहां की प्रसिद्ध है? मोलेला गांव नाथ द्वारा राजसमंद। इसके अलावा मैंने हालांकि सारे एक साथ लिख दिए हुए, इसलिए मेरे साथ साथ समझो। पहली बात ये टेराकोटा कहाँ की प्रसिद्ध है? मोलेला गांव नाथ द्वारा राजसमंद, एक प्रश्न। फिर आएगा मोहनलाल जी कुमावत साहब, ठीक है ना, क्योंकि देखो इस इस टेराकोटा में क्या है, मटके वगैरह होते हैं ना मिट्टी के, वो बनाए जाते हैं। मोहनलाल जी कुमावत को पद्मश्री मिल चुका है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है टेराकोटा के लिए, मोहनलाल कुमावत पद्मश्री मिल चुका है। ओके, इसके अलावा ये तो चलो टेराकोटा तो कंप्लीट है। इसके अलावा मिट्टी के बर्तन एवं खिलौनों की मैं अगर बात करूं तो बस्सी चित्तौड़, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है बू, ये बू गांव है, ये बू गांव है भाई, कहां पर? बू नरावता, ओनली फॉर बू भी लिखा आता है, बू नरावता नागौर जिले में गांव पड़ता है, ध्यान कर लेना, <coughs> सिर्फ बू भी लिखा आता है, ओनली बू। तो बू नरावता नागौर जिले में मिट्टी के बर्तन में खिलौने बनाए जाते हैं, बस्ती चित्तौड़ में भी और बू गांव नरावता नागौर में भी। बेहतरीन फैक्ट। इसके अलावा एक फैक्ट ये रहा, ये क्या है, ये हनुमानगढ़ में एक जगह पड़ती है, उसका नाम है बड़ोपल, ठीक है, बड़ोपल हनुमानगढ़। यहां से प्राचीन टेरिकोटा प्राप्त हुई है, मतलब प्राचीन टेरिकोटा के बर्तन वगैरह मिले हैं। ओके, फिर प्रश्न आता है कागदी टेराकोटा कहाँ की प्रसिद्ध है? आंसर होगा अलवर, आंसर होगा अलवर। और ये छप गया, ये छप गया, ये छप गया। क्या छपा ये? सुने होंगे मामा जी के घोड़े, बिल्कुल देवताओं के लिए मिट्टी के घोड़े बनाए जाते हैं हरजी गांव में। हरजी गांव पड़ता है जालोर में। छप गया, कितनी बार छप चुका है, बहुत बेहतरीन। हरजी गांव जालोर, ध्यान रखें देवताओं के मिट्टी के घोड़े बनाए जाते हैं जिनको मामा जी के घोड़े भी कहते हैं, छप गया। ठीक है, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पेज है, कम से कम दस फैक्ट होंगे उसमें। तारकशी जानते हो क्या? चांदी के बारीक तारों से कलात्मक वस्तुएं बनाई जाती है। तारकशी कहाँ की प्रसिद्ध है? तार को कस कस के, नाथ द्वारा राजसमंद। अब सुनो मेरी बात, नाथ द्वारा राजसमंद की दो बहुत बेहतरीन जगह हो गई, टेराकोटा मोलेला गांव नाथ द्वारा राजसमंद, और टेराकोटा के साथ में ही तारकशी भी नाथ द्वारा राजसमंद। फिर है भाई जट कतराई। जट तो जानते होंगे, ऊपर के बाल ऊंट के जो जट होती है, ऊंट और बकरी की भी होती है, लेकिन ये जो जट कतराई है वो ऊंटों के बालों की कलात्मक ढंग से काट कर और आकृति को उकेरना रायका या रेबारी जाति के लोग करते हैं। देखा होगा बीकानेर साइड में जो ऊंट होता है, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, क्या डिजाइन बनाते हैं उनकी कटिंग कर करके, शानदार, बहुत ही सुंदर ऊंट दिखते हैं। बिल्कुल रायका या रेबारी जाति के द्वारा, आपको पता है ऊंट पालक जाति है रायका रेबारी, अपन पढ़ते हैं पाबूजी के बारे में। पश्चिमी राजस्थान में ऊंट लेने का श्रेय भी किसको जाता है? पाबूजी को जाता है। पाबूजी रायका रेबारी जाति के लोग देवता मानते हैं। कढ़ाई, कढ़ाई जानते हो? कढ़ाई मान लो चाहे कशीदाकारी मान लो, शेखावाटी की प्रसिद्ध है। सूती कपड़े पर छोटे छोटे बिंदी लगा लगा कढ़ाई की जाती है, जिसको अपन बोलते हैं मुकेश कढ़ाई। छापेगा, मुकेश बोलते हैं उसको, मुकेश किसका नाम नहीं है, इस कढ़ाई का नाम है मुकेश, ठीक है ना। जो कढ़ाई की जाती है बहुत ज्यादा बिंदियां लगा लगा के, बिंदियां पोपो कैसे पौधे थे रास्ते में, उसे कहा जाता है। और एक भाई थोड़ा लेवल सिविल सर्विसेज का रखा है इस वाले फैक्ट में। ये क्या फैक्ट है? ये भरत, सूप, हुरमजी, आरी आदि शब्द कढ़ाई व पेचवर्क से संबंधित कभी के प्रश्न आ जाता है, हालांकि आपके नहीं आएगा कोई बात, लेकिन देख लेना एक बार कि भरत, सूप, हुरमजी, आरी शब्द का संबंध किससे है, तो वो संबंध आपके कढ़ाई से है, क्योंकि कढ़ाई की पार्ट है। जैसे भाई एक एक मशीन होती है, उसमें धागा होता है, सुई होती है, वैसे ही इसका भी काम है। छपाई प्रश्न आएगा, हंड्रेड परसेंट प्रश्न आएगा। आज छपाई करने वालों को छीपे, छीपे कहते हैं भाई, ठीक है ना, जो कपड़े पर करते हैं छपाई। प्रश्न आएगा अजरक प्रिंट। देखो अजरक प्रिंट वैसे बालोतरा जिला बन गया, लेकिन मैंने बाड़मेर भी लिखा है क्योंकि ऐसी चीजों में हो सकता है कि जगह पुरानी वाली आ जाए। तो अजरक प्रिंट में बाड़मेर या बालोतरा जो जो भी दोनों में से आए, नीला व लाल रंग का प्रयोग किया जाता है। ज्यामितीय अलंकारों का प्रयोग कहते हैं, जैसे वो ज्योमेट्रिकली डिजाइन बना बना के। लेकिन आपको इतना सा याद रखना है, अजरक प्रिंट बालोतरा या बाड़मेर, मलीर प्रिंट बाड़मेर, आजम प्रिंट बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट है, अकोला चित्तौड़गढ़, जाजम भी चित्तौड़गढ़, ठीक है, क्योंकि गढ़ है चित्तौड़गढ़ तो आजम और जाजम दोनों ही चित्तौड़गढ़, आजम और जाजम चित्तौड़गढ़। लहरिया तो आपको पता ही जयपुर का प्रसिद्ध है।
लहरिया जयपुर और पाली दोनों जगह प्रसिद्ध है, लेकिन ज़्यादा जयपुर का प्रसिद्ध है। हालांकि लहरिया उसमें समुद्र लहर लहरिया और राजशाही लहरिया, ये दो नामों से ज़्यादा बिकता है कि कौन सा लहरिया लेना है साहब आपको, राजशाही लहरिया या समुद्र लहर लहरिया, ठीक है। और चुनड़ी, चुनड़ी का चाहे साफा हो चाहे चुनड़ी हो, वो तो जोधपुर की फेमस है, ठीक है ना, बेहतरीन। इसके बाद में बात करते हैं सांगानेरी प्रिंट छपेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सांगानेरी प्रिंट। सांगानेर जगह पड़ती है जयपुर में, भजनलाल जी जहाँ से जीत के आए सीएम राजस्थान। रंग की कोई बात नहीं, मेन चीज़ है मुन्ना लाल गोयल ने इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, ये जो जितने भी नाम है, सीधा सीधा प्रश्न आता है कि मुन्ना लाल गोयल का संबंध किससे है, तो आपका डायरेक्ट आंसर है सांगानेरी प्रिंट से, ठीक है। बंदेज प्रिंट, ये जयपुर वैसे मुख्य सेंटर है, लेकिन जोधपुर शेखावाटी का भी नाम आता है। इसे टाई एंड डाई भी कहते हैं। बंदेज प्रिंट है, जैसे टाई सूट बूट में एकदम बंदा पैक हो जाता है ना, वैसे टाई एंड डाई भी कहा जाता है बंदेज प्रिंट को। बाकी ये फैक्ट अपडेट हो गया भाई, एक बच्चे का डाउट भी क्लियर हो जाएगा। दाबू प्रिंट आकोला चित्तौड़गढ़, ठीक है ना, बिल्कुल अपडेट है। जिस जो बच्चा सवाई माधोपुर वगैरह लिख रहा था वो गलत है, Akola Chittorgarh is correct answer. Dabu print, Dabu का जानते हो ना, ऐसे थप्पे में, मतलब जैसे चुनरी वगैरह पे दबा के उस पर डिजाइन निकाल देना, ठीक है, वो है। और बगरू जगह पड़ती है जयपुर में, तो वहां के जैसे सांगानेरी प्रिंट जय, सांगानेर जयपुर में, तो सांगानेर की जयपुर की प्रसिद्ध है, बगरू भी जयपुर में, ठीक है ना। प्राकृतिक नेचुरल रंगों का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न ये आएगा, ऐसी कौन सी प्रिंट है जो जिसमें फूल पत्तियां बेल बूटे का अधिक उपयोग किया जाता है, वो है बगरू प्रिंट जयपुर, ठीक है। और आपने कभी जो ग्रामीण प्रवेश के वो समझ पा रहे होंगे, गेहूं का बींदन जानते हो क्या, ऊपर से नॉर्मल हल्के हल्के छिलके छिलके उतार देना गेहूं और जौ के, उससे बींदन बन जाता है। तो गेहूं के बींदन का दाबू के लिए बगरू में प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। जो दाबू प्रिंट की जाती है बगरू वाली, उसमें उस गेहूं के बींदन का प्रयोग किया जाता है। वो डिजाइन है उनकी, खैर उससे हमें क्या करना, आप तो इतना से याद कर लो बगरू प्रिंट बगरू की, लेकिन ये लाइन मत भूल जाना कि कौन सी प्रिंट में फूल पत्तियों और प्राकृतिक रंगों या फिर बेल बूटों का अधिक प्रयोग किया जाता है, तो बगरू में किया जाता है। बाकी सांगानेरी जो है ना, वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर उनको फेमस किया था मुन्ना लाल जी ने, और सांगानेरी प्रिंट आपको बताई जयपुर। मिनिएचर पेंटिंग, ये जो हाथी दांत होते हैं ना, हाथी दांत और छोटी वस्तुओं पर सूक्ष्म चित्रांकन किया जाता है, छोटे छोटा, वो होती है। जोधपुर, जयपुर, किशनगढ़ की फेमस है, ठीक है, ठीक ठाक है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। कुंदन, कुंदन आपको बताइए, सोने के आभूषणों में कीमती पत्थर जड़ना, जयपुर में कुंदन प्रसिद्ध है। कोफ्तागिरी, बहुत बार प्रश्न आया भाई, कोफ्ता खाया होगा कोफ्ता, बिल्कुल। हथियार जो होते हैं ना, वो पहले के हथियार मान लीजिए, उन पहले के हथियारों पर हथियारों को अलंकृत करने के लिए की कला है ये, हथियारों को उसमें क्या है कि पेचकारी करते हैं, उसमें कलर डिजाइन भरते हैं। आपने देखा उसका जो हत्था होता है उसमें बढ़िया सा कलर वलर मतलब लगा के फिनिशिंग करते हैं। तो कोप्तगिरी होती है, जयपुर अलवर की कोप्तगिरी फेमस है। हालांकि दमिश्क पंजाब से ही जो राजस्थान में लाई गई थी, पंजाब से राजस्थान में ये कला आई थी। आपको इतना से याद रखना है, कोप्तगिरी कहाँ की फेमस है? जयपुर अलवर। क्या होती है कोप्तगिरी? हथियारों पर डिजाइन बनाई जाती है। एक मुरादाबादी काम है भाई, पीतल के बर्तनों बर्तनों में जो खुदाई करके बनाया जाता है, ठीक है ना, जयपुर अलवर, ये भी जयपुर अलवर है। और उस्ता कला तो अपन ने पढ़ लिया था जब अपन ने छह घंटे क्लास पढ़ी थी और उसमें जब बीकानेर का इतिहास पढ़ा था, बिल्कुल अनूप सिंह जी को भी पढ़ लिया और अनूप सिंह जी के द्वारा लाई गई पनपाई गई उस्ता कला को भी पढ़ लिया जो ऊंट पर होती है। उस्ता कला मुनतवती भी कहा जाता है उसको। बीकानेर का उस्ता परिवार उस्ता कला के लिए बहुत फेमस है। ऊंट की खाल पर यह कला है वो बिल्कुल उखेरी जाती है, डिजाइन की जाती है। अनूप सिंह जो राजा थे बीकानेर के, उनके समय बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हुई, आज भी लोकप्रिय है। उस्ता कला के लिए अनूप सिंह जी ने, ध्यान रखना, अनूप सिंह जी ने उस्ता कला के लिए अली रज्जा व रुकनुद्दीन को लाहौर से लाए थे, लाहौर पाकिस्तान, वहां पर ये बहुत डिजाइन करने वाले थे। अनूप सिंह जी ने कहा हमारे भी ऊंट बहुत होते हैं यार, डिजाइन बड़ी शानदार करते हो तुम। उन दोनों कारीगरों को बुलाए यहाँ पर अपने वहां पर दरबार में और ये कला को यहाँ पर सिखाया अपने लोगों को और उसके बाद में बढ़ गई। प्रश्न अभी एट प्रेजेंट में आ जाता हो कि उस्ता कला के कलाकार का क्या नाम है, तो वो नाम है हिसामुद्दीन उस्ता, ठीक है ना। हिसामुद्दीन उस्ता का मतलब देखो उस्ताद होता है, उस्ता उस्ताद, कलाकार, कारीगर, कुछ ही मान लीजिए। और हमारी सरकार ने उस्ता कला के विकास के लिए उस्ता केमल हाइड केंद्र की भी स्थापना की है 1975 में बीकानेर में। प्रश्न एक बार नहीं हजारों बार ये सारे प्रश्न आए हुए हैं, एक भी वर्ड मिस मत कर देना, छपेगा, ठीक है ना। क्या होगा? छपेगा। पेपर मेश या कुट्टी बनाते हैं ना, कुट्टी देखा होगा। अरे पहले के जमाने में वो छोटा सा बर्तन बनाया जाता था कागज की लुगदी बना के, है ना, मजबूत होता है, काफी धूप में सुखा लिया जाता है और उसमें खाना भी रख सकते हैं, ऐसा होता है वो, ठीक है ना। आप मेरे हिसाब से कोई समझ पा रहा होगा। कागज की लुगदी बनाकर वस्तुएं बनाना जयपुर उदयपुर की बहुत फेमस है, पेपर मेशी बोलते हैं उसको, या कागज को गला के कुट्टी बना लेते हैं उसकी और फिर उसके बनाया जाता है। मिरर वर्क यानी कि लुकिंग ग्लास, मिरर जो कांच ग्लास काम होता है, कपड़े पर कांच सिलते हैं, देखा होगा खूब सारे कपड़े डिजाइन पहनती लेडीज, उन पर छोटे छोटे डिजाइन ऐसे हैं, छोटे छोटे ऐसे ऐसे लगाए होते हैं, है ना, कांच होते हैं वो वो किसी कपड़े पर भी हो सकते हैं, सूट पर भी हो सकते हैं, ओढ़नी पर भी हो सकते हैं। जैसलमेर व पश्चिमी राजस्थान, ज्यादा जैसलमेर का नाम आता है, वह पश्चिमी राजस्थान का मिरर वर्क बहुत फेमस है। मिरर का मतलब कांच होता है, ठीक है ना, बहुत फेमस।
आगे देखते हैं अपन रत्नाभूषण, रत्न मतलब आभूषण में रत्न को जड़ना, तो जयपुर विश्व में प्रसिद्ध है भाई, पूरे संसार में प्रसिद्ध है रत्नाभूषण के लिए जयपुर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि जो चीज विश्व में प्रसिद्ध है उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। मूल्यवान पत्थरों पर सोने चांदी से रत्नाभूषण का प्रयोग मतलब जड़े जाते हैं। पन्ना जो होता है ना, सुना होगा पन्ना, हरा पन्ना, लाल पन्ना, पन्ना की सबसे बड़ी मंडी है जयपुर, ठीक है ना। बहुत बेहतरीन प्रश्न है, एक साथ दो तीन फैक्ट याद है। रत्नाभूषण के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध कौन है? जयपुर। पन्ने की मंडी राजस्थान में कहां पर है? जयपुर। अब लकड़ी के कलात्मक वस्तु भी बहुत फेमस है अपने। लकड़ी के खिलौने कहां के प्रसिद्ध है? उदयपुर, सवाई माधोपुर, ठीक है। लकड़ी से कई कपाटों का मंदिर बनाते हैं ना, जो कावड़ यात्रा भी होती है उसमें लेके जाते हैं, बड़ी शानदार डिजाइन बना के। बस्सी चित्तौड़गढ़ के कावड़ बहुत फेमस है, कितनी बार छपा हुआ प्रश्न है, ध्यान रखना। जब कावड़ यात्राएं निकाली जाती है तो कावड़ मंदिर देखे होंगे आपने, बिल्कुल। तो लकड़ी से कई कपाटों का मंदिर जिसे अपन कावड़ कहते हैं, वो बस्सी चित्तौड़ का फेमस है। फिर नक्काशीदार फर्नीचर, वो बीकानेर बोल दो चाहे बालोतरा बोल दो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नक्काशीदार फर्नीचर में डिजाइन बनाते हैं ना, जैसे पहले के जमाने पर आपने देखे होंगे जो चारपाई होती थी उसको देखना, जो उसके नीचे पागे होते थे चारपाई, क्या डिजाइन की होती है उसमें, शानदार शानदार वही। या फिर ऐसा मान लीजिए कि जो दरवाजे होते हैं, पहले के दरवाजे देखो आप, बहुत शानदार। और लकड़ी के बने देव विमान, जिनको बेवान कहते हैं, जो भगवान के होते हैं ना देव विमान, लकड़ी के घोड़े मान लीजिए, मतलब जो अपन मानते हैं कि भगवान के देव विमान है, ठीक है, विमान, उसे बेवान कहते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि बेवान क्या है, तो बेवान है लकड़ी के बने हुए देव विमान, ठीक है ना। बहुत बेहतरीन प्रश्न है। लकड़ी की कलात्मक वस्तुएं भी आपको याद हो गई। मूर्ति कला के लिए तो बहुत फेमस है भाई, छपेगा प्रश्न। मूर्ति कला के लिए तो बहुत ज्यादा फेमस जगह आपको बताइए जयपुर। जयपुर में एक्चुअली सफेद संगमरमर, मतलब जो व्हाइट मार्बल होता है ना मकराना वाला, उस मार्बल से लगभग मकराना के लोग देखा देखना आप जयपुर में आते हैं व्हाइट मार्बल देने के लिए। मूर्ति कला बहुत जबरदस्त बनाते हैं जयपुर में। तो सफेद संगमरमर से मूर्ति कला केंद्र नंबर वन पर जयपुर है। डूंगरपुर बांसवाड़ा में काले संगमरमर की मूर्तियां बनाई जाती है, जबकि अलवर जी में जिसमें जगह पड़ती है थानागाजी, यहाँ पर लाल पत्थर की मूर्तियां बनाई जाती है। और यहाँ जो बांसवाड़ा है ना, ये अपना बिल्कुल वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक प्रश्न आया हुआ भाई, सोमपुरा जाति तलवाड़ा गांव, ये मूर्तियां बनाते हैं वहां पर, ठीक है ना। बांसवाड़ा के रहने वाले हैं, सोमपुरा जाति के तलवाड़ा गांव में वो भी मूर्तियां बनाते हैं। किसकी? वो बनाते हैं आपके काले संगमरमर की मूर्तियां, ठीक है। बाकी थानागाजी अलवर लाल लाल पत्थर की मूर्ति बनाते हैं, ठीक है। और अर्जुन लाल प्रजापति जी को बहुत इंपॉर्टेंट है, अर्जुन लाल प्रजापत को मूर्ति कला के क्षेत्र में पद्मश्री मिल चुका है, छपेगा, ठीक है। और मूर्ति कला के जो भी कलाकार होते हैं, सुनना कभी आप, आपने सुना होगा, उन्हें सिलावट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिलावट। प्रश्न आ सकता है सिलावट क्या है? मूर्ति कला कलाकार सिलावट कहलाते हैं। और जस्ते की मूर्तियां तो आपको पता है जोधपुर में, चाहे जस्ते के बने जो बादले होते हैं ना, जो ठंडे पानी की जो रखा जाता है बोतल में, चारों ओर कपड़ा लपेट के, वो जस्ते की होती है, वो भी जोधपुर के ही हैं। और जस्ते की मूर्तियां भी जोधपुरी है। और भाई ये तो आप सुन रखा होगा मोजड़ी, पैरों में जूती मोजड़ी की बहुत सुंदर लगती है। चमड़े की कलात्मक जूतियां होती है, जोधपुर की मोजड़ी बहुत फेमस है, जरूर पहनना, मजा आ जाएगा। बादला, इसकी बात करता मैं जोधपुर में, ये जिंक से बनी बोतलों पर कपड़े का कलात्मक आवरण ताकि पानी ठंडा रह सके लॉन्ग टाइम तक। ऐसा मान लीजिए कि गांव का फ्रिज है, फ्रिज बोतल होती है जिंक की होती है वो, उसके चारों ओर कपड़े को लपेट लेते हैं, फिर चाहे मस्त तरीके से वो ठंडी रहती है बहुत ज़्यादा। और इवन कभी कभी तो बोतलें ऐसी आती है इसको बाहर से भिगोना है और घूमते रहो। ऊँट के भी बांध बांध के ऊँट पालक ले जाते हैं, लेकिन वो ठंडी ठंडा रहता है पानी, बहुत शानदार। उसे बोलते हैं बादला। बहुत बार प्रश्न आया हुआ है, बहुत बार। लाख का काम तो भाई जयपुर में होता ही है। लाख जानते हो, लाख की चूड़ियां होती है, ठीक है। तो लाख का काम जयपुर में, और लाएंगे कौन? वही राम सिंह जी। राम सिंह जी का कल्चर में बहुत बड़ा योगदान है, अपने राम सिंह द्वितीय को पढ़ा भी था, ठीक है ना। तो लाख के काम को स्वर्ण काल माना जाता है, राम सिंह द्वितीय का काल स्वर्ण काल का। तीर कमान तो जानते हो, तीर भाले कमान, हालांकि आजकल तो कम हो गए। ये चंदू जी का गड़ा बोडो गांव, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। चंदू जी का गड़ा है बोडो काम में बहुत ज्यादा फेमस है। तीर कमान हमारे दक्षिण राजस्थान बांसवाड़ा डूंगरपुर में जगह पड़ती है, बहुत बेहतरीन है तीर कमान का काम। कृषि औजार जो ट्रैक्टर के होते हैं ना, हल, ये जितने भी जो सामान होता है वो नागौर का बहुत फेमस है पूरे राजस्थान में। और स्पोर्ट्स का सामान हनुमानगढ़ का प्रसिद्ध है भाई। खेसले जानते हो क्या, गर्मी सर्दी में जो ओढ़ते हैं खेसले, कि यार खेसला ओढ़ लिया, गर्मी नहीं सर्दी नहीं लगेगी। लेटा जगह पड़ती है जालोर में, है ना, कोई दिक्कत नहीं अगर सांचौर आ जाए आसपास में, एक साथ दोनों नहीं आएंगे, लेटा जालोर। और भाई तलवार तो सुन भी रखा होगा, तलवार सिरोही की प्रसिद्ध है। तो तलवार है वो सिरोही की बहुत फेमस है तलवार। सिरोही के राजा मान सिंह के समय तलवार, सिरोही की तलवार प्रसिद्ध हुई थी और आज भी सिरोही की तलवार बहुत प्रसिद्ध है। आरातारी मतलब कपड़े पर डिजाइन की जाती है। आरा, पहली बात तो ये प्रश्न आएगा कि आरातारी क्या है, कपड़े पर डिजाइन करना आरातारी कहलाती है। कहाँ की? सिरोही की प्रसिद्ध है, ठीक है। एक मैंने बात लिख दी है, बहुत बेहतरीन नया अपडेट है, छाप लेना इसको।
रमकड़ा उद्योग क्या है? पत्थर के खिलौने या पत्थर से काम करना रमकड़ा उद्योग कहलाता है। कहाँ का प्रसिद्ध है? पत्थर के खिलौने गलियाकोट डूंगरपुर के प्रसिद्ध है। इसे, इस उद्योग को, इस खिलौने बनाने के उद्योग को रमकड़ा उद्योग बोला जाता है। बीड़ी, बीड़ी जानते हो ना? बिल्कुल। टोंक की बीड़ी प्रसिद्ध है भाई। बीड़ी तेंदू के पत्तों से बनाई जाती है। टोंक में मयूर छाप कंपनी है, वो प्रसिद्ध बीड़ी उद्योग है राजस्थान का, ठीक है, बिल्कुल। कोटा डोरिया हिट, जबरदस्त प्रश्न है, हिट प्रश्न है ये। केथून कोटा और मांगरोल बारह दो जगह हैं कोटा डोरिया की। प्रश्न आएगा कोटा डोरिया कहाँ का प्रसिद्ध है? कैथून कोटा और मांगरोल बारह। इसे मंसूरिया कला भी कहते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। इस कला को क्या कहते हैं? मंसूरिया कला। क्यों? क्योंकि जालिम सिंह झाला के समय मंसूर अहमद को इस कला के लिए बुलाया गया था। आपको पता है कोटा के राजा हुए जालिम सिंह झाला, बिल्कुल झाला साहब ने एक मंसूर, ये कारीगर है इस कला का, उसको बुलाया था, नाम मंसूर था इसलिए इसको मंसूरिया कला भी कह देते हैं। हालांकि मुख्य कारीगर जो है वो मांगरोल की एक महिला है श्रीमती जैनब, ठीक है ना, मांगरोल बारह की रहने वाली है श्रीमती जैनब, कोटा डोरिया के लिए फेमस कारीगर। अब कुछ फैक्ट और है, क्या है कि लाख का उद्योग कहां पर फेमस है? जयपुर उदयपुर में। छाता, टीवी, रेडियो, छाता जानते हो बिल्कुल, बारिश में भीगने से बचने के लिए, धूप से बचने के लिए, और टीवी और रेडियो तीनों पाली फालना जगह पड़ती है, बिल्कुल वहां के प्रसिद्ध है। नए जिलों के हिसाब से ही है, आराम से अपडेट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। पाली लिखा हुआ आएगा, फालना ज्यादा आता, पाली कभी कभी आता भी नहीं, ओनली फालना जाता है, ठीक है। हवाला शिल्पग्राम उदयपुर, पाल शिल्पग्राम जोधपुर, जवाहर शिल्पग्राम, ये तीन ग्राम है, उदयपुर, जोधपुर, जयपुर। हवाला उदयपुर में दिया गया, पालना उसकी जोधपुर में हुई, और जहर यानी कि जवाहर मान लीजिए वो जयपुर, जवाहर जयपुर, बिल्कुल ठीक है। जवाहर कला केंद्र भी जयपुर में है तो जवाहर शिल्पग्राम भी जयपुर में होगा, बिल्कुल। बर्डी या बल्डी जानते हो क्या? बल्डी ये भी सर्दी में ओढ़ी जाती है, बल्डी, अरे जानते हैं ना बल्डी, बल्डी, कामड़े, खेसले, ये गांव के लोग सब जानते हैं, बड़ी मजेदार चीज होती है, सर्दी में बचने का सब तगड़ा इलाज है ये। बर्डी या बल्डी जैसलमेर की बहुत प्रसिद्ध है भाई। मेहंदी सोजत पाली की, पता है ना मेहंदी राचनी कहाँ की है? सोजत पाली की मेहंदी बहुत ज्यादा राचनी होती है, बहुत परफेक्ट होती है। दो बातें लिखी है मैंने बेहतरीन, व्हील और हीड़, बिल्कुल नया नाम आपके लिए अपडेट है। ग्रामीण क्षेत्र में मिट्टी की बहुत महलनुमा आकृति बनाती है महिलाएं, जैसलमेर में मेघवाल जाति की महिलाएं बनाती है, इवन उसमें कुछ सामान भी रख देती है छोटा मोटा, ठीक है ना। तो व्हील क्या है? ग्रामीण क्षेत्र में मिट्टी से बनाती है, मिट्टी से महल जैसी आकृतियां बनाती है। कहाँ की प्रसिद्ध स्थान विशेष पूछे तो जैसलमेर। जैसलमेर का भी थोड़ा पश्चिमी ज्यादा भाग है ना, बिल्कुल, वहां मेघवाल जाति की महिलाएं बनाती है। एक है हीड़, ये मिट्टी का बर्तन होता है जो दिवाली के टाइम पर बनाया जाता है, हीड़, ठीक है ना। ये हीड़ ही है भाई, हीड़ दिख रहा होगा साफ साफ, बिल्कुल।
थोड़े से फैक्ट और है कि ऊंट के बच्चे या तोल्डिया होता है ना, ऊंट के बच्चे क्या कहते हैं? टोल्डियो। टोल्डियो या तोल्डियो, उसके मुलायम बालों को सूत के धागे मिला के एक बहुत बढ़िया कपड़ा तैयार किया जाता है, उसको बाखला कहते हैं। भाई ध्यान रखना, सिर्फ जो ऊंट का बच्चा होता है टोल्डिया, उस टोल्डिया के बाल थोड़े सॉफ्ट होते हैं, उस सॉफ्ट बालों से बाखला बनाया जाता है। पाव रजाई जानते हो क्या जयपुर की, कहते हैं कहते हैं क्या ऑडियो क्या आपने कभी लेके जाना, थोड़ी महंगी तो आती है, बिल्कुल इतना वजन कम होता है, ढाई सौ ग्राम वजन, पाँच सौ ग्राम वजन, लेकिन गर्म बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा गर्म होती है जयपुर। जटपट्टी जानते ही होंगे, जटपट्टी जिसमें ऊंट की इनकी बाल हटाए जाते हैं। जसोल गांव बाड़मेर में जटपट्टी, ठीक है, जटपट्टी बकरी के बालों से बनती है, लेकिन ध्यान रखना वो ऊंट वाली थी, ये जटपट्टी जसोल गांव बाड़मेर जटपट्टी बकरी के बालों से बनती है। हालांकि इसके अन्य नाम भी है, जिरोही, भाकला, गंदहा, ठीक है ना, ओके। और मोती भरत, ये पारंपरिक कढ़ाई है जालोर की, प्रसिद्ध है मोती भरत, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखनी है। और एक फैक्ट और जुड़ा है मैंने, कपड़े पर मोम की परत चढ़ाकर जो चित्र बनाए जाते हैं उनको क्या बोलते हैं? वार्तिक या बातिक, छपेगा, ठीक है ना। कहां का प्रसिद्ध है बातिक या वार्तिक? खंडेला सीकर। कोई प्रसिद्ध चित्रकार भी क्या? बिल्कुल है, उमेश चंद्र शर्मा साहब का नाम आता है वार्तिक या बातिक में, ठीक है ना। बहुत ज्यादा बेहतरीन है भाई, तो बहुत ही ज्यादा छोटा सा टॉपिक है, प्योर याद करने वाला है, लेकिन कसम खानी है, प्रॉमिस करना है मेरे से, अभी का अभी याद करना है कि ये जो टॉपिक है दोनों, इन टॉपिक को मैंने अभी इसीलिए करा दिया है कि कोई सा भी एग्जाम हो, यहां से प्रश्न बहुत ज्यादा आते हैं, लेकिन इसमें क्या है, याद करने का मैटर ज्यादा है, ठीक है। तो नंबर हेडिंग लगाओ राजस्थानी वेशभूषा, और राजस्थानी वेशभूषा में भी सबसे पहले लगाओ पुरुषों के वस्त्र, ठीक है। तो सबसे पहले पुरुषों के वस्त्र, क्योंकि पहले जो है ना, पहले आपको पता है राजा महाराजाओं टाइम पर पुरुष प्रधान एक तरीके समाज कह सकते हैं अपन, पुरुष लगभग महिलाओं वाले कपड़े ही पहना करते थे, ऐसा लगता है महिलाओं के कपड़े आज की, आज के सेंस में, जैसे फ्रॉक टाइप, घघरी टाइप, घाघरे टाइप, बड़े बड़े होते थे एकदम, ठीक है ना, जैसे आजकल की अनारकली वगैरह ड्रेस ड्रेस के नाम होते हैं, ऐसे वाले कपड़े लोग पहले राजा महाराजा पहना करते थे। अभी अपन बात करेंगे, है ना। तो इसलिए ज़्यादा कपड़े पुरुषों के ज़्यादा हैं, तो सबसे पहले पुरुषों के वस्त्र आपको हेडिंग लगानी है। राजस्थानी वेशभूषा में भी सबसे पहले पुरुषों के वस्त्र, पुरुषों के वस्त्र में सबसे पहले सम्मान का प्रतीक है ना, पगड़ी। बिल्कुल बहुत बड़ी पगड़ी का बहुत बड़ा सम्मान होता है अपने राजस्थान के अंदर। पगड़ी को अलग-अलग भाषा में नाम दे सकते हैं, पाग कह सकते हैं, पाग या साफा कह सकते हैं, ठीक है, पगड़ी कह सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट नाम होते हैं। तो पगड़ी बहुत बड़ा हमारे गौरव का और सम्मान का प्रतीक है।
पगड़ी सिर को ढकने के लिए पहनी जाती है पगड़ी, गौरव व प्रतिष्ठा का प्रतीक। अच्छा, यह प्रश्न भी आ चुका, चार ऑप्शन थे, उसमें यह था कि निम्न में से कौन गौरव व प्रतिष्ठा का प्रतीक है, कौन एक इज्जत, एक सम्मान, एक प्रतिष्ठा, एक गौरव का प्रतीक है, तो वो है पगड़ी। पगड़ी जानते हो जो सिर पे ओढ़ी जाती है, बिल्कुल पहनी जाती है। अब एक चीज और है, पगड़ी के डिफरेंट डिफरेंट नाम भी है, यह भी प्रश्न एग्जाम में आया हुआ है। क्या, जैसे कि पाग तो चलो पगड़ी से बना है, वैसे एक ठेठ पश्चिमी राजस्थान के अंदर पाग भी प्रसिद्ध है, थोड़ा ऐसा मोटा चौड़ा होता है पाग, पगड़ी से थोड़ा ऐसा चौड़ा होता है। पगड़ी में तो क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट तरह के सब छोड़ियाँ वोड़ियाँ लगा के शानदार बनाई जाती है, लेकिन वो एक ही बात है, पगड़ी का रूप है पाग। तो पाग है, पेंचा है, फेटो है, सेलो है, लपेटो, सिरसूत, बागा और फालियो। अब जैसे देखो पाग सुनावा है, और ये आपको फेटो, सेलो, लपेटो, लपेटना, ये सब इजी इजी लगेंगे। बागा, फालियो, ये सब पगड़ी के नाम है। बस करना क्या है कि आठ दस बार इनको पढ़ना है, पढ़ते ही याद हो जाएगा, कोई बड़ी चीज नहीं है। फिर बात आती है पगड़ी के प्रकारों की, वेरी इंपॉर्टेंट है, और वेरी इंपॉर्टेंट क्या, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सिविल सर्विसेज में भी आपके फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड एग्जामों में क्वेश्चन आ चुका, पटवार वीडियो में प्रश्न आ चुके, क्या कि लहरिया पगड़ी, लहरिया पगड़ी, मोठड़े की पगड़ी, जैसे इतना सा आएगा मोठड़ा, मोठड़े की पगड़ी कब पहनी जाती है, तो विवाह के उत्सव पर मोठड़े की पगड़ी पहनी जाती है, ठीक है। मदील की पगड़ी ये दशहरा जब आता है ना तब पहनी जाती है। मतलब पहले जो अपने लोग होते थे, हालांकि आज भी ग्रामीण परिवेश के अंदर अपने दादाजी वगैरह सेम कलर की पगड़ी नहीं पहनते, तीन चार कलर की पगड़ियां होती है। हालांकि आजकल धीरे धीरे ट्रेंड थोड़ा कम हो गया, वरना हर त्योहार पर भी पगड़ी का रंग चेंज किया जाता था, ऐसा सम्मान था पहले, ठीक है। फूल पत्ती की छाप वाली या सफेद या पीली पगड़ी वो होली पर पहनी जाती है। और हरी या कसुमल पगड़ी या मलियागिरी, मलियागिरी पगड़ी रेड कलर की एकदम वो कलर होता है इसका, ये बारिश के ऋतु में पहनी जाती है। और केसरिया पगड़ी या बहरिया, बहरी का मतलब है जो बहुत बहुत बतीले रंगीलू से रंगों से होती है, इसमें पांच सात रंग होते हैं, वो बहरिया और फूल गुलाबी जो है ये गर्मियों में पहनी जाती है, ठीक है। और लहरिया सावन की तीज पर पहनी जाती है। तो ये ध्यान रखें, ये सब क्या है, जैसे एग्जाम आ जाएगा मदील क्या है, आया हुआ है, आया आ जाएगा नहीं, बहुत बार रिपीट है ये मदील। मदील क्या है साहब, पगड़ी का एक प्रकार, एक आभूषण, एक स्त्री का आभूषण, नाक का आभूषण, ऐसे वर्ड आ जाते हैं। तो मदील क्या है, मदील एक पगड़ी का प्रकार है। फिर आ जाएगा मोठड़ा क्या है, तो मोठड़ा एक पगड़ी का प्रकार भी है, स्त्रियों के प्रकार में पढ़ेंगे अपन। और कसुमल क्या है, तो कसुमल एक पगड़ी का प्रकार है। इसलिए नाम मत भूल जाना, लहरिया, मोठड़े, मदील, फूल पत्ती की छाप वाली, सफेद तो क्या समझ जाओगे, पीली, सफेद जो है ना वैसे होली के त्योहार पे पहनते हैं, वैसे शोक या दुख पड़ जाता है तो भी आपने देखा होगा सफेद पगड़ी पहनाई जाती है। हरी या कसुमल पगड़ी, मल्यागिरी पगड़ी, केसरिया पगड़ी, बहरिया फूल गुलाबी पगड़ी और गुल ए अनार। कह दिया साहब गुल ए अनार क्या है? पगड़ी का प्रकार है जो कि सर्दी की ऋतु में, शरद ऋतु में पहनी जाती है। और सफेद पगड़ी तो खैर मैंने आपको बता ही दिया, ये शोक के अवसर पर पहनाई जाती है। ये पगड़ियों के प्रकार सारे कंप्लीट हो गए। इनको एक बार अच्छे ढंग से लिख लेना, लिखोगे तो याद हो जाएगी। अब हैं कुछ नोट लिखे हैं, कुछ फैक्ट है जो पगड़ी से संबंधित फैक्ट है। आपको पता है कि खिड़कियां पाग बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, खिड़कियां पाग कहां का प्रसिद्ध है? तो जोधपुर के साफे को, जिन्होंने कि जसवंत सिंह सेकंड ने ही फेमस किया था, वो जोधपुर का साफा, चुनड़ी वाला साफा आज भी बहुत प्रसिद्ध है, शादी शादी ब्याह के अंदर बहुत पहना जाता है। जोधपुर का साफा यानी कि खिड़कियां पाग, उसका नाम क्या है? खिड़कियां पाग, वो फेमस है, चुनड़ी साफा भी बोलते हैं उसको। जसवंत सिंह द्वितीय को इसको प्रसिद्ध करने का श्रेय जाता है, ठीक है ना। इन्होंने इसको प्रसिद्धि दिलाई थी, ये भी ध्यान रखें, फेमस किया था इन्होंने, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है, खिड़कियां पाग। ये प्रश्न भी आया हुआ है, खिड़कियां पाग का संबंध है जोधपुरी साफे से, जोधपुर से। दूसरी बात, खिड़कियां साफा किस राजा ने राजा ने खिड़कियां पाग को या जोधपुरी साफे को प्रसिद्धि दिलाई? तो राजा जसवंत सिंह द्वितीय ने, ठीक है। पगड़ी की बात की जाए तो उदयपुर की पगड़ी भी बहुत फेमस है। उदयपुर की पगड़ी देखना आप, थोड़ी सी ऐसा यहाँ ऐसा एकदम ऐसी बनी रहेगी, बहुत टाइट, और यहाँ लगेगा जैसे मामूली से ऐसे छज्जा टाइप है, बहुत शानदार पगड़ी होती है। और जयपुर के रंगरेज, रंगरेज कौन होते हैं? जो पगड़ी को रंग देते हैं, जो रंगते हैं, जो पगड़ी बनाते हैं, मान लीजिए, ठीक है ना। तो जयपुर के जो रंगरेज है वो राजशाही पगड़ी। अब प्रश्न आ जाए राजशाही पगड़ी कहाँ की है? तो जयपुर की है, ठीक है, वो बनाते हैं। और मध्यकाल में खनगा, ये लिख लेना भाई, फैक्ट है, ये फैक्ट है, ये सीधे सीधे फैक्ट है, आए हुए प्रश्न है और आने के चांस भी है कि खनगा क्या, ये भी एक पगड़ी का प्रकार था, हालांकि ये अब पगड़ी प्रकार में इसको नहीं गिना जाता, खनगा ऐसे ही मानता जाता है। तो मध्यकाल में, जब अभी तो आधुनिक काल चल रहा है, मध्यकाल में खनगा एक प्रकार की पगड़ी ही थी। एक वर्ड ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आया हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न आया हुआ है और लाइव टेस्ट में ले भी, ले भी लूंगा मैं, कि छापदार क्या है। तो मेवाड़ के महाराणा, उदयपुर की पगड़ी बहुत फेमस है, बड़ी शानदार पगड़ी होती थी। तो छापदार मेवाड़ के महाराणा पहनते थे। तो मेवाड़ के महाराणा को जब पगड़ी बांधते थे, छापदार कोई पेन पगड़ी का नाम नहीं है, ध्यान रखना, छापदार है मेवाड़ महाराणा के पगड़ी बांधने वाला व्यक्ति है। जो मेवाड़ के महाराणा, सीधी सी बात है, वहां की उदयपुर की पगड़ी प्रसिद्ध है, पगड़ी पहनते थे, तो उनको पहनाने वाला बंदा होता था छापदार, ठीक है। तो मेवाड़ महाराणा को पगड़ी पहनाने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? छापदार। कांबा साफा, ये एक साफे का प्रकार है, साबा इन द सेंस की पगड़ी। ये जब शादी ब्याह होती है तो पीटी करते हैं ना, वो हल्दी का बना के घी में वगैरह, तो वो उस टाइम कांबा साफा पहनाया जाता है, शुभ माना जाता है। चीरा और फेंटा, ये भी ध्यान रखना, चीरा और फेंटा मैंने अभी कहा भी था कि फेंटा पगड़ी का प्रकार है, ये सिर्फ वो ही पहन सकते थे, पगड़ी का प्रकार है जो पैसे वाले या धनी व्यक्ति होते थे, ठीक है ना। उच्च व धनी वर्ग के व्यक्ति पहले फेंटा या चीरा पहना करते थे। पगड़ी तो जैसा ही है ये भी, तो वो ये ध्यान रखना, कभी कभी प्रश्न आ जाते हैं, हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये बाकी सब जो है वेरी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान देना है। फिर मैं बात करता हूँ पगड़ियों की शैलियों की। पगड़ी की पूरी पीएचडी करने वाले अपन नस नस चेक करेंगे। पगड़ियों की शैलियां भी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना भाई। शैली का मतलब क्या होता है कि पगड़ी कहाँ की पगड़ी फेमस है मतलब, या फिर पगड़ी बनाने के तरीके मान लीजिए। तो उदयशाही, अब ये प्रश्न तीन चार बार आ चुका है कि उदयशाही, अमरशाही, विजयशाही, शाहजनी क्या है, पगड़ी की शैलियां, ठीक है ना। उदयशाही मतलब ये राजाओं के नाम से ही है भाई, उदय सिंह, उदयशाही, मतलब हर नाम है ना वो लगभग लगभग राजा के अपने नाम से ही वो पगड़ी चला दिया करते थे। पगड़ी का एक प्रकार हो गया कि इस डिफरेंट, जैसे कि जयपुर की पगड़ी अलग हो गई, ठीक है, वैसे उदयपुर की पगड़ी अलग हो गई, अमर सिंह है तो अमरशाही, मतलब एक अपने नाम से ही पगड़ी का प्रकार चालू कर दिया उन्होंने। उदयशाही, अमरशाही, विजयशाही, शाह शाह जशनी, ठीक है, चूड़ावत शाही, जसवंत शाही, भीमशाही, राठौड़ी पगड़ी, हमीर शाही, अटपटी, बखरमा। अब जैसे ये डिफरेंट नाम है, अटपटी, बखरमा, ठीक है, और मंडप शाही, मान, बाकी सब में शाही है। ये जो तीन नाम थे, इन तीन नाम को थोड़ा स्पेशल देखना है क्योंकि इनमें आगे शाही नहीं है। वैसे तो आपको पता चल जाएगा कि जिसमें भी शाही लगा हुआ है वो सब पगड़ी की शैलियां हैं, ठीक है। लेकिन कुछ नाम जो जितने मैंने टिक किए हैं ना, वो जो टिक किए हैं वहां से नाम प्रश्न आ चुका है कि शाह जशनी या फिर या फिर आपके ये क्या नाम अटपटी और बखरमा क्या है, तो ये पगड़ी के पगड़ी की शैलियां हैं, ये ध्यान रखना है ना। तो ये सब पढ़ लेना, महानशाही वगैरह और मांडवशाही हो गया, राजशाही जयपुर की है ही। और एक ये है भाई एक वर्ड, इसी से रिलेटेड वर्ड ही है, बालाबंद। बालाबंद क्या होता है? पगड़ी धारण करने वाला एक जरीदार वस्त्र होता है, ठीक है ना। ये ध्यान रखना, पगड़ी पर धारण, पगड़ी के ऊपर धारण किया जाता है, एक जरी जरी बूटी का बनाया हुआ होता है, वो उसको बोलते हैं बालाबंद। लिख लेना, इसी के रिलेटेड इफेक्ट है, तो सारे फैक्ट एक साथ हो जाएंगे। तो ये थी भाई पगड़ी से संबंधित सारे प्रश्न आपके कंप्लीट हो जाएंगे। ये पगड़ी पूरी डिटेल है, आराम से एज it is आपको ऐसे की ऐसी उतारनी है। सेकंड पुरुषों के अगर मैं बात करूं वस्त्रों की या इनकी, तो वो है अंगरखी, ठीक है ना। बिल्कुल अंगरखी वेरी इंपॉर्टेंट है, आ जाएगा कि अंगरखी पहना जाता है पुरुषों के द्वारा, ठीक है ना। तो ये पुरुषों का है पहनावा है, पुरुषों के वस्त्र है। ये कैसा दिखता है कि ये शरीर के ऊपरी भाग पर, ऊपरी मतलब जहां पर शर्ट पहनते हैं, टी शर्ट पहनते हैं, ऊपरी भाग में पहनते हैं, जिसकी लंबाई जांघों तक आती है। जांघों मतलब है अपने थाइस तक, पूरे घुटनों तक नहीं, घुटनों से थोड़ी ऊपर आती है। सर्दी के टाइम पर इसको पहना जाता है, ठीक है ना। बिल्कुल इसका मतलब सीधी सी बात है, सर्दी के टाइम पर पहनेंगे तो कपड़ा थोड़ा मोटा होगा, सूती कपड़ा होगा।
इसके नाम वेरी इंपॉर्टेंट है। तनसुख अंगरखी का ही एक प्रकार है, तनसुख, तन को सुख देने वाला अंगरखी, ठीक है। गाबा, गाबा तो वैसे भी पश्चिमी राजस्थान में कपड़ों को गाबा ही कहते हैं। गाबा, दुतई, मिर्जाई, डोढ़ी, कानो, अचकन, अंगरक्षी, अंगरक्षी तो खैर अंगरक्षी अंगरक्षी हो तो नाम भी लिखते तो भी याद हो जाता। गदर, डगला और बख्तरी, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज है अंगरखी। वैसे एक बख्तरी होती थी, बताऊं मैं आपको, हालांकि ये तो सर्दी के टाइम पहनी जाती है। वैसे एक सूती कपड़े की पतली बख्तरी पहनी जाती थी पश्चिमी राजस्थान के अंदर, जो शायद आज भी अपने दादाजी परदादाजी कभी कभी पहनते हैं। बनियान जैसी होती है बख्तरी, उसके बीच में यहां पर जेब होती है, पॉकेट होती है पेट के शायद यहां पर, उसे भी बख्तरी बोलते हैं। हो सकता है मे भी ऐसा प्रश्न आ जाए। उसको गर्मियों में ज्यादा पहना जाता है, थोड़ी ठंडक भी होती है। हालांकि गर्मियों की जरूरत नहीं है, अपने दादाजी वगैरह जो पुराने आदमी हैं, आजकल तो खैर बंद कर दिया, वरना पहले ऐसा कहते हैं कि शर्ट के अंदर भी बनियान वैसी पहनते थे, उसमें पॉकेट होती थी, ऊपर शर्ट पहन लेता है लेकिन उसके नीचे वो उसमें पैसे वगैरह रखते, सेफ रहता था। सामने भी रहता तो जल्दी से सब कुछ सेफ्टी रहता, साइड में तो फिर भी बोले चोरी हो जाती है। ये सब ऐसा एक्सक्यूज भी देते हैं। तो ये है, ध्यान रखें, अंगरखी, तनसु, गाबा, दुतई, मिर्जाई, ढोडी, कानो, अचकन, अंगरक्षी, गदर, डगला, बख्तरी, ये सारे अंगरक्षी, अंगरखी के अंगरक्षी के ही नाम है, ठीक है, ओके। जो शरीर के, अच्छा प्रश्न आ सकता है कि जो पुरुषों का मतलब कि पहनावा है अंगरखी, है ना, इसको पुरुष कहाँ पहनते हैं? घुटने के नीचे, कमर पर। तो ध्यान रखें ये शरीर के ऊपरी भाग में जहां पर शर्ट पहना जाता है, ठीक है ना, ये भी ध्यान रखना, जांघों तक आता है। जामा, जामा में साफ पता चल रहा है पैजामा, तो ये पजामा जैसा ही है बिल्कुल। तो शरीर के ऊपर, लेकिन प्रॉब्लम हो गई एक, ये जामा पजामा जैसा लगता है लेकिन पजामा नहीं है, ये फ्रॉक जैसा है। मेरा कहने का मतलब यह था, पजामा के दिए, सॉरी, जामा फ्रॉक जैसा, जो लड़कियां फ्रॉक पहनती है ना, फ्रॉक मतलब जो बिल्कुल घुटनों तक आती है, एक सीधी ऊपर से नीचे तक होती है, वो फ्रॉक होती है, ठीक है, काफी घुमार घेर वाली। तो शरीर के ऊपरी भाग में पहनते हैं जिसकी लंबाई घुटनों तक होती है। और इसको भी सोचो आदमी पहनते थे ये। और शादी ब्याह दरबार आदि जब भी लगता था कि आज दरबार लग रहा है, ऐसे विशेष अवसरों पर पहन के जाते थे, ठीक है, आदि अवसरों पर पहनते थे। अच्छा, जब ये शादी ब्याह या दरबार वगैरह में पहन के जाते थे तब इसको कभी कभी कचोटिया जामा भी कह देते हैं। तो बात वही है, लास्ट में जामा लिखा हुआ है, लेकिन आ जाए कचोटिया जामा, क्यों ये क्यों आ जाए? क्योंकि अबुल फजल ने इसका अलग नाम दिया था, अकबर ने इसको अलग नाम दिया था। ये दोनों ही प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है, दोनों ही प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसे प्रश्न आ जाते हैं।
कल्चर में क्या है कि पूरा डीप पूछ लेता है कि पूरा कल्चर याद करो आप। अबुल फजल ने इसे टकूचिया कहा था। टकू, अब कह दिया सब टकूचिया क्या है, तो टकूचिया एक जामा है, जामा का मतलब पुरुषों का परिधान है, ठीक है। अबुल फजल ने इसको टकूचिया कहा था, किसको? जामा को। अकबर ने जामा को कहा था सर्बागति। क्या कहा था? सर्बागति। और मैंने नहीं, अच्छा नोट लिख दिया नहीं रहा कि जामा है वो फ्रॉक जैसा होता है, लिख लेना साइड में, क्या है कि याद इजी होता है। अच्छा फ्रॉक जैसा होता है तो फ्रॉक जैसा होगा तो सीधी सी बात है शरीर के ऊपर पहनेंगे लेकिन नीचे घुटनों तक उसकी लंबाई रहेगी। ये थोड़ा घुटनों से ऊपर होता है, जांघों तक इसकी लंबाई होती है, ये मेन फर्क है, ठीक है ना। तो विशेष तौर पे ध्यान रखना जामा। आगे है चोगा। अच्छा चोगा या चुगा दोनों नाम आते हैं। चुगा भी लिखा हुआ आ चुका है, चोगा भी लिखा हुआ आ चुका है। ये अंगरखी के ऊपर पहनते हैं, ध्यान रखना। चोगा या चोगा क्या करते हैं, अंगरखी पहन ली, अंगरखी ऊपर पहना जाता है। लेकिन वो तो पूछा जाता है कम। प्रश्न यह आया था कि चोगा या चुगा किसका परिधान है, तो पुरुषों का, महिलाओं का, तो पुरुषों का है। एक बात तो ये। दूसरी बात ये जो प्रश्न आया था वो ये कि महाराजा सवाई माधो सिंह प्रथम, वेरी इंपॉर्टेंट है। सवाई लगा हुआ तो जयपुर के राजा है, सीधी सी बात है, सवाई जिसके भी लगा हुआ है वो सब जयपुर के राजा हैं। तो महाराजा सवाई माधो सिंह फर्स्ट का चोगा न सिर्फ भारत में बल्कि पूरे विश्व में सबसे बड़ा चोगा या गाउन है। अब गाउन महिलाएं पहनती है, गाउन समझ गए, तो गाउन ये ऐसा पहना हुआ पहले महिलाओं जैसा पहनावा भी होगा। अपन राजा महाराजों के पहले फोटो देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे गाउन पहना हुआ है। आजकल की महिलाएं गाउन पहनती है ना, लेकिन ये पहले पहना करते थे। और ये गाउन या ये चोगा या चुगा जो माधो सिंह प्रथम का है, जयपुर में सिटी पैलेस म्यूजियम है ना, बिल्कुल कभी व्लॉग बनाऊंगा दिखाऊंगा आपको। उस सिटी पैलेस म्यूजियम में बिल्कुल प्रदर्शनी के रूप में लिखा दिखा रखा है। जैसे अपन हवा महल प्रताप सिंह का पहना हुआ पूरा देखा था, वैसे ही सिटी पैलेस म्यूजियम जयपुर में डिस्प्ले है। डिस्प्ले का मतलब प्रदर्शित है, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, सवाई माधो सिंह प्रथम को मत भूल जाना कि चोगा पुरुषों का एक परिधान है, लेकिन किस राजा का, किस महाराजा का चोगा विश्व प्रसिद्ध है, तो सवाई माधो सिंह कहां के राजा थे? जयपुर के। वेरी गुड। अगला है टेल। टेल पेंट, छोटी पेंट होती है जिसको अपन ऐसा मान सकते हैं हाफ पैंट, निकर जैसा, ठीक है। पगड़ी के साथ पहनते हैं, बताओ कैसा लगेगा, छोटी पैंट है ये और घुटने से थोड़ा नीचे तक आती है, मतलब केपरी मान लीजिए, आज के जमाने की केपरी है ये। छोटी पैंट या पगड़ी के साथ पहनते हैं, जामा जैसी होती है। जामा भी ऐसा ही है, देखो जामा कहाँ तक, घुटनों तक आता था ना जामा, ये घुटनों तो नीचे आता था, सॉरी जामा तो हाँ घुटनों तक आता था, तो जामा घुटनों तक आता था, तो छोटी पैंट ही घुटनों तक आती है, मतलब केपरी, वही मैं कह रहा हूँ ना, आजकल की केपरी है टेल।
आप याद करने के लिए साइड में लिख सकते हो, टेल के आगे लिख सकते हो केपरी, ताकि ना तो शॉर्ट्स है भाई, शॉर्ट निकर भी नहीं है, ये शॉर्ट भी नहीं है, उस तरह नीचे घुटने भी ना दिखे, ठीक है ना। तो ये टेल यानी कि कैपरी हो गई। अब है दातिया, दातिया है, आजकल बियर्ड का जमाना है, बियर्ड में अच्छा भी नहीं लगता, बियर्ड सेट करने के लिए पहले राजा महाराजा बहुत लंबी लंबी दाढ़ी रखा करते थे, ठीक है। तो अब लंबी दाढ़ी रखा लेकिन उनके क्या किया, राजा महाराजा उनके काम तो कोई था नहीं, आराम से दाढ़ी सेट वेट करने वाले व्यक्ति होते थे। तो दाढ़ी ठोड़ी पर दाढ़ी सेट रहने हेतु, वैसे सरदार जी वगैरह होते हैं ना, सरदार जी विश्व धर्म में सरदार जी जो होते हैं लंबी दाढ़ी रखते हैं, वो भी दाढ़ी सेट करने के लिए देखने पतला सा धागा वगैरह मजबूत, मतलब ताकि दाढ़ी हिले नहीं, मजबूत रहे, इधर उधर हवा से बिखरे नहीं, बाल सेट रहे। तो दाढ़ी को ठोड़ी पर दाढ़ी सेट करने के लिए ये दातिया होता था, बस याद आपको ये रखना है। एक ब्रिचेस या बिरजस, ठीक है ना, ये चूड़ीदार पजामा होता था। ये सब अपन इतनी देर जो भी पढ़े, ये अपने एज लाइक ऊपर के, अब तो अब नीचे आ गए अपन टेल से लेके अब नीचे आ गए हैं। चूड़ीदार पायजामा है, ये पेरू से घुटनों तक टाइट, पेरू से घुटनों तक तो होता था टाइट, ठीक है, मतलब नीचे से ऊपर घुटनों तक टाइट, ऊपर घुटने के ऊपर कमर तक बिल्कुल ढीला, ठीक है। लड़कियों का पजामा नहीं होता वैसा, घुटनों से आ, कमर तक घेरदार चौड़ा होता था, लूज होता था, उसे नीचे मतलब आज लाइक ये शेरवानी जो लड़के पहनते हैं, शेरवानी शादी के टाइम पर, वो एज लाइक ये ब्रिचेस या ब्रिजस जैसी होती है, नीचे टाइट और ऊपर लूज, ठीक है। और बेसिकली ये जो राजा पहनते थे शिकार पर जब जाते थे ना, उस टाइम पर पहना करते थे, लेकिन आजकल तो ब्रिजेस या ब्रिजेस को उसमें पहना पहनने लगे। तो ध्यान रखें, राजा जब शिकार पे जाते थे तो क्या पहनते थे, आ गया प्रश्न आया हुआ है कि जब राजा शिकार पे जाते थे तो क्या पहनते, ब्रिचेस या बिरजस। वेरी इंपॉर्टेंट है, चूड़ीदार पायजामा है ये। अब सिर्फ पायजामा या सूथन आ जाएगी, सूथन या पायजामा क्या है, तो ये अंगरखी, चुगा और जामे, इन तीनों ध्यान रखना। अंगरखी पढ़ लिया, चुगा या चोगा पढ़ लिया, चुगा या चोगा एक ही बात है, चुगा बोलो चाहे चोगा बोलो बात एक ही है। और जामा, इनके नीचे पहनते थे पायजामा, क्योंकि वो तीनों ही फ्रॉक जैसे ही हैं, एक तो भाई घुटनों से ऊपर है, घुटनों के नीचे है, ठीक है, तो तीनों ही फ्रॉक जैसे ही है, नीचे पहनेंगे पायजामा। वो पायजामा ही सूतन होता था जो घुटने से नीचे तक ढीला और चूड़ीदार होता था, ठीक है। बाकी धोती और लुंगी तो क्या ही बताना, धोती शादी ब्याह के अवसर पर हर कोई पहनता है, वैसे भी नॉर्मल अपने दादाजी वगैरह पहनते हैं, तो धोती कमर पर पहनी जाती है, प्राय मोस्टली सफेद कलर की होती है। लुंगी है भाई, लुंगी तो कोई लपेट लो, ठीक है, कमर पर आध अधोवस्त्र है, वैसे ये भी अधोवस्त्र है, ये भी अधोवस्त्र जो आधे शरीर को ढकते हैं अधोवस्त्र में आते हैं, तो लुंगी कमर पर। और एक है आमवा, अच्छा, आमोवा भी पहना जाता था, ये भी शिकार करते टाइम पहना जाता था। ये भी कहते हैं कि लेदर जैसा ऊपर पूरा कवर होता था, मजबूत वगैरह। तो खैर आमोवा समझ लेना कि आमोवा पुरुषों का परिधान है, शिकार के टाइम पहना जाता था। वैसे आमोवा को ज़्यादा प्रश्न आया नहीं है, लेकिन मैंने डीप लिखा दिया। आमोवा बस पुरुषों का परिधान, याद रखना। शिकार के टाइम पर तो ज्यादा क्वेश्चन ब्रिचेस या ब्रिजेस से आया है, ये आपको याद रखना है। एक है मलयगिरी, भूरे रंग में रंगा हुआ वस्त्र जो लंबे समय तक सुगंधित रहता था, खुशबू आती थी। कोई कोई कपड़ा ऐसा होता है, आप नोटिस करना, कोई कोई कपड़ा ऐसा आ जाता है, जैसे अपन बेसिकली वैसे तो अच्छे ही कपड़े आते हैं, कुछ जो अपन स्पोर्ट्स का सामान लेके आते हैं रनिंग वगैरह एक्सरसाइज के टाइम पर, तो कुछ कपड़े ऐसे आते हैं स्मेल ज़्यादा करते हैं, ठीक है। लेकिन ये मलयगिरी भूरे रंग का होता था जो लंबे समय तक सुगंधित रहता था, ये याद रखना, ठीक है। और कुल मिला के सुगंधित रहे ना रहे अपन को तो याद रखना कि पुरुष पहनते क्या थे, बस। फिर एक कमर बंदा या पटका, कमर के ऊपर बांधने वाला, समझ तो गए होंगे, कमर पर जिसमें कटार, तलवार, खंजर आदि ठूसे रहते थे, क्योंकि पहले क्या था, शिकार करने का टाइम था और लड़ाई झगड़ों का तो था ही था कि जो जो ताकतवर है लड़ लो काट लो, कोई कॉन्स्टिट्यूशन या फिर कोई डेमोक्रेसी थी नहीं। तो सीधी सी बात है, कमर पर जिसमें कटार, तलवार या खंजर आदि ठूसा रहता था, वो कमर बंदा या पटका इस शरीर के ऊपर रखते थे पहन के। आत्म सुख, जो आत्मा को सुख दे, सर्दियों में पहनते थे। जयपुर के महाराजा माधो सिंह का आत्म सुख, माधो सिंह जी बड़े रंगीले रंगीन मिजाज के आदमी है, पहनावा बहुत शानदार करते हैं, कल्चरल व्यक्ति है। तो जयपुर के महाराजा माधो सिंह का आत्म सुख अर्मीना फर से बना होता। अर्मीना फर समझते हो? फर का मतलब है रुई जैसा, फर मतलब जो जैसे वो किसी भेड़ वगैरह की होती है, तो उससे बना हुआ था। तो अर्मीना फर से बना हुआ था, अपन को इतना सा देखना वो प्रसिद्ध था। बस वही बात है कि आत्म सुख कौन से राजा पहना करते थे, तो माधो सिंह जी। और माधो सिंह जी का ही नाम अपने मैंने आपको यहाँ पर भी लिखा दिया है, चोगा में भी, विश्व प्रसिद्ध चोगा, आत्म सुख भी उन्हीं का, चोगा भी उन्हीं का। अब नोट लिखा है मैंने एक वेरी इंपॉर्टेंट है जो बहुत बार पूछा जाता है। भाई शॉल होता है सर्दी के टाइम पर, शॉल ओढ़ते हैं ना, शॉल ओढ़ने जो होता है, या फिर चादर, चादर भी खूब खूब सारे लोग कहते हैं, अलग अलग भाषा है, ध्यान रखना, आपको चादर ही लगेगा जैसे बेडशीट बिछाई जाती है, लेकिन लोगों की भाषा है। तो पछेवड़ा, पछेवड़ा क्या है? पछेवड़ा एक ऊनी शॉल है, एक ऊन का बना, उसको पछेवड़ा कहा जाता है, वस्त्र है जो ओढ़ा जाता है शॉल जैसा। गुगी, कामड़ी, कामड़ी या कामड़ी बोल दो, चादरा देख लो मैंने कहा ना, चादरा, खोल्प आदि सर्दी में ऊपर से ओढ़े जाने वाले वस्त्र हैं जो मोटे सूती कपड़े के होते हैं, जिसको बेसिकली शॉल वगैरह कहते हैं, ये याद रखना। ये पछेवड़ा से प्रश्न बहुत बार आया है। पछेवड़ा क्या है? एक सूती मोटे मोटा सूती से वैसे या फिर मोटा सूती कपड़ा या फिर एक शॉल का एक प्रकार, वो सर्दी में अपने तन को ढकने के लिए, ओढ़ने के लिए कैसा वस्त्र, तो ऐसा कुछ भी आ सकता है। तो पछेवड़ा, गुगी, कामड़ी, चादरा, खोल पे क्या है, ये सर्दी में ऊपर जो शॉल ओढ़ते थे उनको कहा जाता है। ये हो गए भाई अपने पुरुषों के जितने भी थे वो। अब स्त्रियों के वस्त्र की अगर बात करें तो स्त्रियां सीधी सी बात है, ओढ़नियां ओढ़ेगी, लुगड़ी ओढ़ेगी, साड़ी पहनेगी, सब बात करेंगे। सबसे पहले दामणी। दामणी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार प्रश्न आ चुका है। मारवाड़ क्षेत्र में स्त्रियों द्वारा लाल रंग की ओढ़नी है। तो पहली बात तो ये कि दामनी, मैं चाहता तो इसके साथ में भी लिखा सकता था, लेकिन दामनी थोड़ा अलग से पढ़ लेते हैं। मारवाड़ क्षेत्र में ओढ़ी जाने वाली ओढ़नी, ठीक है, ओढ़नी जानते हो, ऊपर जोड़ी जाती है महिलाओं के द्वारा, ओढ़नी या चुनरी बोल दो, लुगड़ी बोल दो, एक ही बात है। दामनी भी एक ओढ़नी लुगड़ी है, फिर भी ओढ़नी या लुगड़ी कुछ फेमस भी है, जैसे कि पीला पोमचा, जबरदस्त प्रश्न आ चुका है, पहले अपन पढ़ भी चुके। पोमचा है, लहरिया है, मोठड़ा, अब ध्यान रखना, मोठड़ा पगड़ी का भी प्रकार है, है कि नहीं है? और मोठड़ा मैंने उस टाइम पर भी कहा था कि मोठड़ा स्त्रियों में पढ़ेंगे अपन। ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये ऐसे क्वेश्चन क्या आ जाते हैं कि ये बोथ ए एंड बी में आ जाते हैं कि मोठड़ा है स्त्रियों का वस्त्र, पुरुषों का वस्त्र, वस्त्र बोल देंगे, पगड़ी नहीं बोल के वस्त्र बोल देंगे तो भी सही है। तो स्त्रियों का और पुरुषों का दोनों में आता है मोठड़ा, मोठड़े की पगड़ी पहनते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखें। पोमचा ये बच्चे के जन्म पर प्रसूता, मतलब जो बच्चे की मां होती है उसके द्वारा पीला पोमचा वेरी फेमस है। लहरिया, अब लहरिया पगड़ी का भी प्रकार है, श्रावण मास में ओढ़ी जाती पहनी जाती है, और ये भी सावन की तीज, वो भी सावन की तीज, ठीक है ना। तो पगड़ी भी वेरी इंपॉर्टेंट लहरिया में भी आ जाती है। और मोठड़ा, फिर है पचरंगा, पचरंगा और चूनड़ी, ये पचरंगा देखा होगा, ओढ़नी होती है बड़ी सी भारी, शेखावाटी साइड में ओढ़ी जाती है। जिम्मी, धनक और चंद्रकला, ये आठ, और मैं कहता हूं दामनी भी कर लेना नौ, नौ के नौ ओढ़नी के ही प्रकार हैं, जो महिलाओं की ओढ़नी बोल दो, चाहे लुगड़ी बोल दो, चाहे चुनरी बोल दो, ठीक है। अब थोड़ी जिम्मी के बारे में पढ़ लेते हैं। जिम्मी वेरी इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न भी आ चुका है। क्या कि फेरे, सात फेरे होते हैं इसलिए सप्तपदी कहते हैं। फेरे अथवा सप्तपदी के समय मामा द्वारा दी गई ओढ़नी जिसे वधु ओढ़ती है, जिसे वधु ओढ़ती है उसको जिम्मी कहा जाता है, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट है। ये ओढ़नी कौन ओढ़ती है? वधु, जिसकी शादी हो रही है, ये जिम्मी है। तो ध्यान रखें ये सारे के सारे क्या है, ओढ़नी या लुगड़ी के प्रकार हैं, स्त्रियों के वस्त्र में ही आते हैं। फिर स्त्रियां साड़ी पहनती है, बिल्कुल आगे अपन घाघरा की बात करेंगे, ठीक है।
साड़ी की मैं अगर बात करूं तो साड़ी में दो साड़ियां वेरी फेमस है, फूल की साड़ी और सूट की साड़ी। ये प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है। फूल की साड़ी जोबनेर पड़ता है जयपुर ग्रामीण के अंदर, बिल्कुल जयपुर से 40-45 किलोमीटर दूर है, 50 होगा। जोबनेर जयपुर ग्रामीण के अंदर है। और सूट की साड़ी सवाई माधोपुर की प्रसिद्ध है। तो फूल की साड़ी जोबनेर जयपुर ग्रामीण की प्रसिद्ध है और सूट की साड़ी सवाई माधोपुर की प्रसिद्ध। हालांकि साड़ियों के और भी प्रकार है, अभी दो ही लिखे हैं मैंने, ये देखो साड़ियों के कुछ और भी नाम है, आप प्रकार बोल दो चाहे नाम बोल दो, जैसे कि चोल निचोल। अब एग्जाम प्रश्न आ जाएगा चोल निचोल क्या है, साड़ियों के प्रकार, स्त्रियों का परिधान। चीर पटोरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। चोरसो, दोरा वाली, पट्टू, दुकुल, दुकुल पूछा गया है। अंसुक वसन, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये साड़ियों के ही नाम है जो स्त्रियां पहनती हैं। समझ में आ गई क्या? क्या? चोल निचोल, चोर पटोरी, चोरसो। अब चो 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 से याद हो जाएंगे, चोल निचोल याद हो गया, चो चोर पटोरी हो गया, चोरसो याद हो गया। दोहरा वाली, पटू, दुकुल, अंसुक और वसन, ये सब वसन तो वैसे आपको पता वस्त्र का क्या बोलते हैं पर्यायवाची है। तो ये सब साड़ियों के नाम है, आपको ढंग से याद करना है। फिर है पेशवाज। अब एग्जाम प्रश्न आ जाएगा पेशवाज क्या है, स्त्रियों का परिधान, स्त्रियों के वस्त्र या पुरुषों के, स्त्रियों के। पेशवाज क्या है, ये शरीर को ऊपर से नीचे तक ढकती हुई पूर्ण पोशाक है, पूरा पेशवाज, ठीक है ना, कंप्लीट एक ही पोशाक होती है, पूरा नाइटी टाइप होती है, जिसको क्या बोलते हैं, पेशवाज बोलते हैं। सलवार या ईजर, सब जानते हो सलवार ईजर आ, मतलब कमर के ऊपर पहना जाता है, बिल्कुल ठीक है। और घाघरा, कुर्ती, कांचड़ी, ये एक तरीके से पूरी पोशाक हो गई, ठीक है। एक तो साड़ी, भाई कुछ महिलाएं साड़ी पहनती है, कुछ महिलाएं घाघरा, कुर्ती, कांचली पहनती है, ठीक है, जिसको अपन राजपूती पोशाक भी बोल देते हैं। आजकल तो खैर सभी पहनते हैं, नई लड़कियां जितनी भी है वो खूब घाघरा, कुर्ती, कांचली खूब पहनती है। तो घाघरा, कुर्ती, कांचली। अब घाघरा भी वो आपने गाना सुना होगा, अस्सी कली तुम्हारे घाघरो सिला दे, बिल्कुल। तो घाघरे में अस्सी कलियों वाला घाघरा प्रसिद्ध है। अस्सी कली का मतलब है घाघरे गोल होता है घाघरा, उसमें जब सिलाई होती है उसकी तो जैसे यूं सलवटें डाल डाल के यूं फिर टांका दे देंगे, यूं करके टांका दे देंगे, तो ये अस्सी कलियां हो जाती है। मतलब उसमें ऐसा मान लीजिए कि अस्सी तरह की लाइनिंग हो जाती है घाघरे में, जब वो गोल मटोल हो गया तो सीधा सपाट नहीं होता, कलियां होती है। कली का मतलब सलवटे में अपने आप बन जाती है, जब उसको कपड़े को ऐसा ऐसे भेड़ा करके टांगा दे देते हैं, ऐसे भेड़ा करके टांगा देते हैं। अस्सी कली का घाघरा या लहंगा, उसको घाघरे को लहंगा भी कह सकते हैं, ठीक है। और कुर्ती, अब कुर्ती सीधी सपाट होती है, देखना आप, एकदम कुर्ती ऐसी होती है, और यहाँ जो होता है ना उसका ये दोनों ये ये एकदम कुर्ती जो होती है वो बाजू नहीं होती कुर्ती के, क्योंकि फिर कांचली होती है ना, ये कांचली कुर्ती के ऊपर पहनी जाती है या फिर क्या पहनी जाती है, तो उस कांचली के बाएं होती है, कांचली के बाजू होती है, इसलिए कुर्ती के नहीं होती, कांचली के बाजू होती है। तो ये पूरा तीन का एक सेट है, ठीक है ना, ये तीन का क्या एक सेट है और ऊपर ओढ़ी जाती है चोनरी या लोगड़ी। बहुत ही प्यारी पोशाक है, तो ध्यान रखें, घाघरा, कुर्ती, कांचली, ये तो हो गया, ऊपर लुगड़ी ओढ़ लेंगे तो सिर भी ढक जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखें ये सब के सब क्या है, ये महिलाओं के वस्त्र या परिधान है। नेक्स्ट की बात करूं मैं तो लालर, ये विधवा स्त्रियां जो होती है ना वो ओढ़ती है, सफेद रंग की भी हो सकती है। सालू स्त्रियों के ओढ़ने का सुंदर व कीमती एक वस्त्र आता है डिफरेंट तरह का, जिसको आ, कुछ लोग तो मतलब एक बेल बॉटम टाइप वो नाम देते हैं उसका अलग अलग। तो ये सालू है, स्त्रियों के ओढ़ने का एक वस्त्र होता है, पहनने का वस्त्र हो सकता है। तो कुल मिला के अपन को उससे मतलब नहीं, इतना ध्यान रखना कि सालू क्या है, स्त्रियों का एक वस्त्र है। अब स्त्रियों के कपड़े कंप्लीट हो चुके वैसे दस प्रकार, कुछ नाम और भी हैं जो राजा महाराजाओं के टाइम से प्रचलित है। ये स्त्रियों के कपड़ों के प्रकार है, जैसे जमादानी, किमखाव, टसर, छींट, मलमल, ये कपड़ों के प्रकार है कि छींट का कपड़ा है, जैसे ये अपने फेमस है छींट का, मलमल का कपड़ा है, है ना, सुना होगा आपने। इसके बाद में इलायची कपड़ा भी, इलायची बहुत चला था, उसको इलायची बोलते हैं अपने पश्चिमी राजस्थान में, इलायची हो गया, ठीक है। और मर्रू है, चिक है, मीरे बादल है, बादला बोलते हैं, मीरे बादल तो पूरा लिखा हुआ ना, बादला वाला कपड़ा भी कहते हैं इसको। नौरंग शाही भी काफी फेमस हुआ था, बहादुर शाही, फारूक शाही, बाप था, भौमजामा, गंगाजड़ी, ये तो आपने नाम सुन भी रखे होंगे। जैसे मैंने अभी कहा था बेल बॉटम है, ये डिफरेंट डिफरेंट नाम रख देते हैं कपड़ों के, ठीक है ना। वैसे कुछ सीजनल भी नाम रख देते हैं कपड़ों के, ठीक है ना। तो ये सब है, कुल मिला के ये महिलाओं के वस्त्र हो गए हैं और पुरुषों के वस्त्र, महिलाओं के वस्त्र या परिधान बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ लिए, ठीक है। जरूर ध्यान रखना, किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहां से अपन ने शुरू किया स्त्रियों के दामणी क्या है, स्त्रियों के वस्त्र है, ओढ़नी लुगड़ी इसको कहा जाता है। दामणी हो गया, पोमचा, लेहरिया, मोठड़ा, पचरंगा, चुनड़ी, जिम्मी, धनक, चंद्रकला। जिम्मी को ढंग से पढ़ लेना वेरी इंपॉर्टेंट है। मोठड़ा और लेहरिया ढंग से पढ़ लेना, क्योंकि ये दोनों पुरुषों के पगड़ी का भी प्रकार है। ये जो दोनों है ये पुरुषों के पगड़ी का भी प्रकार है, तो ये स्त्रियों के वस्त्रों में भी आते हैं। ये प्रश्न तो पक्के आते हैं, मैं आपको बार बार कह रहा हूं, जोर दे के कह रहा हूं, या तो आप हाईलाइट हाईलाइटर रखा करो, हाईलाइट कर लिया करो, या हाईलाइटर से पेज के पीछे छप जाता हो तो मत करना, हाईलाइट की जरूरत नहीं है। आप एक रेड पेन रखा करो, एक ब्लू पेन रखा करो, ब्लू पेन से लिख लिया और ज्यादा कलर की भी जरूरत नहीं है। और एक ब्लैक रखना चाहो तो ब्लैक रख लो, ब्लैक से हेडिंग लगा दो और ब्लू से लिख लो, और रेड पेन से सिर्फ अंडरलाइन करो जो स्पेसिफिक वर्ड हो। जैसे ये तो ऐसा जैसे मैंने आपके बनाया, ऐसा बना के ऐसा लिख दो कि भाई ये जो है इंपॉर्टेंट है, मतलब ये पगड़ी में भी है। तो आप साइड में लिख सकते हो कि ऑल्सो पगड़ी, मतलब पगड़ी भी है और ये जो है ओढ़नी या स्त्रियों के वस्त्र का प्रकार भी है, तो दोनों एडजस्ट हो जाएंगे, जो कि अपन को याद रखना है। जिम्मी को फिर अंडरलाइन करके रेड पेन से साइड में कहीं ये लिख दो कि ये फेरे अथवा सप्तपदी के समय मामा द्वारा दी जाती है, वधु के द्वारा ओढ़ी जाती है। ये सब बातें अपन को ध्यान रखनी है, ठीक है ना। साड़ी में फूल की साड़ी जोबनेर जयपुर ग्रामीण की वेरी फेमस है, सूट की साड़ी सवाई माधोपुर की फेमस है। बाकी ये सब भी साड़ियों के नाम है, जिसमें चीर पटोरी वेरी इंपॉर्टेंट है, दकुल है, अंसुक वसन, ये सब याद रखना है। पेशवाज, सलवार या ईजर, घाघरा, कुर्ती, कांचली, ये सब जो हैं वो महिलाओं के वस्त्र हैं। इसके अलावा लालर और सालू ये भी महिलाओं के वस्त्र है। और स्त्री कपड़ों के प्रकार में दो चार याद कर लेना। ये एज लाइक प्रकार का मतलब है एक शैली कपड़े की प्रकार है वो है, ठीक है। फिर ये दोनों अपने हो गए कंप्लीट। अब अपन बात करेंगे कुछ आदिवासियों के वस्त्र भी हैं। आदिवासियों के पुरुषों के अलग है और आदिवासी महिलाओं के अलग है। आदिवासी पुरुषों के वस्त्र की मैं बात करूं तो वही वापस अंगरखी या बख्तरी, वो इनके भी है। अंगरखा या अंगरखी एक ही बात है, बख्तरी ये एक्चुअली क्या काले रंग का वस्त्र होता है जिस पर सफेद धागे से कढ़ाई की होती है। अच्छा, ऐसा नहीं कि पूरे को सफेद, बीच बीच में जैसे फूल बना दिए, कोई लाइनिंग कर दी, डिजाइन बना दी, जो भी इनके अच्छा लगे, लेकिन वो सफेद धागे से कढ़ाई की जाती है। और इसके साथ में धोती भी पहनी जाती है, फिर नीचे धोती पहनते हैं। ये ऊपर से बख्तरी तो आपको पता है घुटने तक रहती है, फिर वो ऊपर से फिर नीचे क्या पहनते हैं, नीचे धोती भी ये पहनते हैं। ये तो चलो ठीक है कि अंगरखा है बख्तरी आदिवासी पुरुष भी पहनते हैं और वैसे नॉर्मल पुरुष भी पहनते हैं, लेकिन जो प्रश्न आएगा वो ये है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट कैसे है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि हाँ एक सेकेंड, ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, इसमें पूछा कि भील जनजाति के पुरुष, मैंने हेडिंग तो लिखी है इतनी सी, अब तीन बातें एक साथ है, एक तीर तीन निशाने। भील जनजाति के पुरुष एक तंग धोती पहनते हैं जिसे ढेपाड़ा कहते हैं। ढेपाड़ा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, घोट के पी जाना, तीनों प्रश्न आ चुके हैं, आते ही रहेंगे, न जाने कितनी बार आ चुके हैं। क्या कि ढेपाड़ा क्या है, भील जनजाति के पुरुषों द्वारा पहनी पहनी गई धोती, या फिर आदिवासियों के द्वारा पहना गया वस्त्र, आदिवासियों के द्वारा पहनी गई धोती, पुरुषों का वस्त्र, कैसा भी प्रश्न आ जाए तो ये धोती पहनते हैं तो उसे ढेपाड़ा कहते थे। कमर पर लंगोटी बांधते थे, कौन सा वो भील भील से निकलेगा ना, भील जनजाति के पुरुष कमर पर लंगोटी बांधते हैं जिसे खोइतू कहते हैं, खोइतू। और पगड़ी के स्थान पर मोटा एक वस्त्र बांधते थे, यूं पगड़ी की जगह मोटा वस्त्र, उसे कहते हैं पोतियो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तीनों छपे हुए प्रश्न है, सीधे बता रहा हूं मैं, तीनों के तीनों छपे हुए प्रश्न है। ये आदिवासी जो लोग हैं उनके पुरुष के वस्त्र हैं, वैसे भील जनजाति जो है उनके द्वारा पहनी जाती है। फिर है शहरिया जनजाति, हालांकि जनजातियों वाला टॉपिक कराने वाला हूं जल्दी।
शहरिया जनजाति के पुरुष जो पहनते हैं वो पहनते हैं धोती। अब जैसे भील जनजाति के द्वारा जो धोती पहनी जाती थी, देखो ये भील जनजाति के द्वारा धोती पहनी जाती ढेपाडा। शहरिया जनजाति की धोती पहनी जाती थी वो पंछा। अब भील जनजाति के जो लोग पहनते थे पगड़ी उसे बोलते हैं पोतियो, लेकिन शहरिया जो पगड़ी या साफा पहनते उसे बोलते हैं खपटा। और ये पहनते हैं अंगरखी, शहरिया अंगरखी पहनते हैं, जबकि ये भी पहनते हैं ऊपर एक ही बात है तंग धोती ढेपाडा है, लेकिन ये इनकी जो अंगरखी उसे बोलते हैं सलूका। ये तीनों प्रश्न एज इट इज आएंगे कि सलूका क्या है। तो शहर या जनजाति के द्वारा पहने जाने वाला पहने जाने वाला वस्त्र या पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाला वस्त्र अंगरखी, ठीक है। तो ध्यान रखें शहर या जनजाति के द्वारा धोती जो पहनी जाती है उसको पंछा कहा जाता है। शहर या जनजाति के पुरुषों द्वारा साफा या पगड़ी पहनी जाती है उसको खपटा कहते हैं। और शहर या जनजाति के पुरुष द्वारा जो अंगरखी पहनी जाती है उसे सलूका कहते हैं। और आदिवासी लोग सिर पर अंगोछा बांधते हैं, वो तो वेरी इजी, उसे अंगोछा बोलते हैं। ये हो गए वे आदिवासी पुरुषों के वस्त्र। अब आदिवासी महिलाओं के भी वस्त्र जो कटकी न जाने कितनी बार खटकी, मतलब बहुत बार आ चुकी है। कटकी बहुत बार प्रश्न आ चुका है, वेरी इंपॉर्टेंट है। ये जो नवविवाहित युवतियां हैं, लड़कियां हैं, वो इसे पहनती है, उनकी ओढ़नी है, पहनती मतलब ओढ़ती है, मतलब ये ओढ़नी है कटकी। इसमें छपने वाले अलंकरण को पावली, पावली, पाव जानते हो ना, वन फोर्थ पावली, पावली, इसीलिए इसको पावली भांत भी कहते हैं। वैसे भांत लगते ही समझ जाना आप, भांत देखो ट्रिक बता रहा हूं, ये बहुत जबरदस्त ट्रिक है, हालांकि अब आगे लिख दूंगा कि जहां पर भी आपको भांत दिख जाए ना, भांत, भांत का मतलब है कि वो आदिवासी महिलाओं की ओढ़नी है, ओढ़नी, ठीक है ना, चुनरी ओढ़नी है वो। अभी पढ़ाऊंगा मैं सारी केयर वाली भांत, सारी भांत वाली, ठीक है ना। तो इसे पावली भांत कहते हैं कि इसमें अलंकरण, अलंकरण का मतलब क्या होता है, इसकी छपाई, भाई छापे होंगे, फूल के चिन्ह होंगे, अलग अलग होता है ना, छपाई होती है बिल्कुल। तो इस ओढ़नी पर या चुनरी पर छपने वाले अलंकरण को पावली या फिर पूरी की पूरी चुनरी को पावली भांत कहा जाता है, वो भी ध्यान रखना, कटकी कोई कहते हैं। ये आदिवासी महिलाओं का एक वस्त्र हुआ। अब ये देखो मैंने कहा था ना भांत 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 भांत, जहां भी आपको भांत दिख जाए वो क्या है, वो आदिवासी महिलाओं की ओढ़नियां है, ठीक है ना। तो हेडिंग लगाओ आदिवासी महिलाओं की ओढ़नियों के प्रकार। जवार भांत की ओढ़नी, केरी भांत की ओढ़नी, लहर भांत की ओढ़नी और तारा भांत की ओढ़नी। तारा भांत, जवार भात इतनी बार आया है कि तारा भात और जवार भात क्या है, ये एक ओढ़नियों के प्रकार है, आदिवासी महिलाओं की ओढ़नियों के प्रकार है, ठीक है ना।
ध्यान रखना। जवार, केरी, लहर, केरी का मतलब ये सब जो नाम है ना वो वैसी उनके ऊपर डिजाइन की हुई है, जैसे केरी बनाई होती है उसके ऊपर, ये सब ध्यान रखना। तारे बनाए होते हैं, लहरिया तो खैर होता है, उस पर डिजाइन होती है जो आ, मतलब बेसिकली सिंजारे वगैरह पे तीज पहना जाता है। तो ये सब जो नाम है वैसी डिजाइन उसके ऊपर की हुई है। तो ज्वार भांत की ओढ़नी, केरी भांत की ओढ़नी, लहर भांत की ओढ़नी, तारा भांत की ओढ़नी क्या है? आदिवासी महिलाओं की ओढ़नियां है। चुन्नड़ तो जानते ही, चुनड़ या चुनड़ी वो तो खैर ओढ़नी का एक प्रकार है। ये आहड़ उदयपुर है ना, आहड़ उदयपुर में पड़ती है जगह, उसके भीलों की चुनड़ी या ओढ़नी है जिसमें सफेद रंग की बिंदिया होती है। चुनड़ी का रंग कथई या काला होता है, बड़ी खतरनाक है ना, कथई या काले रंग में सफेद सफेद बिंदिया, बहुत ही शानदार। ये चुनड़ आहार या उदयपुर में भीलों की महिलाओं के द्वारा भीलों की चुनड़ी है, ठीक है। अब है जामसाई साड़ी। जामसाई साड़ी क्या है कि जो आदिवासी स्त्रियां हैं वो विवाह, शादी विवाह के अवसर पर पहनती है, लाल रंग की जिस पर फूल पत्तियों की बेल होती है। ये लाल रंग की होती है जामसाई, शादी ब्याह में पहनेंगे तो वैसे रेड कलर शुभ माना जाता है। तो लाल रंग की चुनड़ी पहनते हैं, ओढ़नी ओढ़ते हैं, उस पर फूल पत्तियों की एक बेल बनाई होती है। बेल तो जानते होंगे, बेल होती है ना, ऐसे बेल बनाते हैं, वो बेल है। वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें, जामसाई साड़ी। एक है नांदना। नांदना है प्राचीन वस्त्र। अब ये भी ध्यान रखना, प्राचीन का मतलब ये एंशियंट है, बहुत पुराना है। ये प्रश्न भी आ सकता है कि आदिवासियों का सबसे, महिलाओं का प्राचीन प्राचीन वस्त्र कौन सा? नांदना है। नीले रंग की छींट है, ये छींट तो जानते हो, कपड़े का प्रकार है। दाबू पद्धति, हालांकि जब पढ़ेंगे अपनी पद्धतियां, दाबू का मतलब है कपड़े के ऊपर दबा के चिपका वो कोई चीज को छापना, ठीक है। छह फूल छह पत्तियां वाला पौधा, इसके ऊपर दाबू पद्धति से छापते हैं, छह फूल और छह पत्तियों वाला, छोटे छोटे चतुर्कोण वाले ऐसे डिजाइन उसके ऊपर दी होती है, वो है नांदना। वैसे ही है कि रैणसाही, रैणसाही इनका लहंगा है, आदिवासियों के महिलाओं के द्वारा पहना जाता है रैणसाही। कछाबू इतनी बार आ चुका है, आपने भी किसी ने अगर दिए होंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम तो कछाबू बहुत पूछा होगा। ये घुटनों तक का घाघरा है जो कमर पर पहना जाता है, किनके द्वारा? आदिवासी महिलाओं के द्वारा, ठीक है। और फूदड़ी, ये तारा भात, इसके ऊपर तारा भात की डिजाइन की जाती है, एक तरीके की ओढ़नी है, ठीक है। ये ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत बार आदिवासियों से प्रश्न आ चुके हैं, बेसिकली महिलाओं से और पुरुषों दोनों से। कटकी क्या है? आदिवासी महिलाओं की ओढ़नी है। ज्वार भात, कैरी भात, लहर भात, तारा भात, ये भी आदिवासी महिलाओं की ओढ़नियां है। चुन्नड़ आदिवा आहाड़ उदयपुर की प्रसिद्ध है। जामसाई साड़ी विवाह के अवसर पर आदिवासी महिलाएं पहनती है। नांदड़ा इनका प्राचीन वस्त्र है जो दाबू पद्धति के अंदर छापा गया है, एक तरीके से ओढ़नी है।
छह फूल छह पत्तियां चतुर्कोण जैसा डिजाइन इसके ऊपर है। रैणसाई एक लहंगा ही है। कछाबू घुटनों तक का आदिवासी महिलाओं के द्वारा पहना जाने वाला घाघरा या लहंगा है। फूंदड़ी एक तरीके तारा बांध के अलंकरण इसके ऊपर, तारा बांध की डिजाइन बना रखी है, तारे बनाए हुए, तो मतलब एक तरीके की ओढ़नी है। तो ये हो गए भाई सारे के सारे जो हैं वस्त्र, जिसमें अपने पहले पुरुषों के पढ़े, महिलाओं के पढ़े, फिर आदिवासी महिलाओं के आदिवासी पुरुषों के पढ़ लिए, ठीक है ना। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक अपना कंप्लीट हो गया है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखे हैं मैंने जो इसी टॉपिक के फैक्ट हैं। आपको पता है कि जोधपुरी कोट पैंट राष्ट्रीय लेवल पर हिट हो गया है, प्रसिद्ध है। जोधपुरी कोट पैंट को राष्ट्रीय पोशाक घोषित किया जा चुका है, ठीक है ना, बिल्कुल। अवोचन, अभी कुछ स्पेसिफिक वर्ड है जहां से सीधे प्रश्न आ जाते हैं। अवोचन क्या है? औरतों के सिर पर जो पर्दा जैसा होता था पहले, राजपूतों में पर्दा सिस्टम था, ठीक है, तो औरतों के सिर पर्दा ओढ़ने का श्वेत कपड़ा होता था, सफेद कपड़ा, उसे अवोचन कहा जाता है। गुलीबंद केजरीवाल साहब वाला, ठीक है, केजरीवाल जी गुलीबंद रखते हैं ना, वैसे गुलीबंद कोई भी रख सकता है। सर्दी में का मफलर है ये, तो सर्दी के बचाव के लिए कान के ऊपर जो मफलर ओढ़ा जाता है वो गुलीबंद है। ताकि ये छोटे बच्चों का सिर ढकने के लिए ताकि, ठीक है ना, छोटे बच्चे सिर ढकने के लिए ताकि, लाइक टोपी जैसे ये। डोटी, ये दो पट्टियों का वस्त्र या चादर है। कोरणियो वेरी इंपॉर्टेंट है, कोरणियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कोरणियो, ठीक है ना। ये भी जिल्ली की तरह ये भी मामा जी लेके आते हैं। वधु को मामा की ओर से दी जाने वाली पोशाक है ये, वो तो ओढ़नी थी और ये क्या है, ये पोशाक है। कोरणियो वेरी इंपॉर्टेंट है, थारे मायरो भराना थारे कोरणियो वाला, ठीक है, सुना होगा सॉन्ग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आठबंद है, दूल्हे की लाल पगड़ी पर बांधा जाने वाला सफेद वस्त्र आठबंद, ये स्पेसिफिक वर्ड है, बहुत सिलेक्ट छांट छांट के, जैसे वो चार बजे वाली चाय वाली चर्चा पर सीरीज चलाते हैं ना अपन, ये चीज मैंने यहीं लगे हाथ लिखी थी ताकि लिख लेना साइड में। कॉपिन, ये सन्यासी जो लोग होते हैं, सन्यासी, बाबा साहब सन्यासी, सन्यासियों के द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र कौपीन होता है। फिर है पौरी, ये दुल्हन द्वारा पहनी जाने वाली लाल या गुलाबी ओढ़नी पौरी कहलाती है। एक नाम लिखा है मैंने, श्री राम किशोर छिपा, ये बगरू, बगरू के रहने वाले हैं। बगरू के प्रसिद्ध दाबू, दाबू छपाई, वैसे तो मैं नाम भी लिखता आगे कहीं लिख देता, चित्रकला वाले टॉपिक में लिख देता, लेकिन अभी दाबू प्रिंट अपने पड़ी थी इसलिए मैंने लिख दिया साइड में, याद रहे। ये दाबू छपाई के कलाकार हैं जिनको वर्ष 2009 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री मिल चुका है, ठीक है ना। ये लिख लेना साइड में, क्योंकि अपने दाबू पद्धति या दाबू प्रिंट पढ़ लिया तो लगे हाथ में, जहां पर भी कोई चीज मैच होती हो उसको वहीं पढ़ना ज्यादा इजी रहता है।
बाकी राजस्थानी वेशभूषा का टॉपिक अपना कंप्लीट है। राजस्थानी वेशभूषा में ज़्यादातर रेड रंग का प्रयोग किया जाता है और जो जो ज़मीन होती है, ज़मीन का मतलब कपड़े, जो कपड़ा होता है बेसिकली भूरे रंग का उसमें प्रयोग ज़्यादा किया जाता है। तो ये चीज़ें हैं भाई, राजस्थानी वेशभूषा ज़बरदस्त तरीके से सुपर डुपर तरीके से कंप्लीट कर ली है। तो स्त्रियों के आभूषण, सबसे पहले आभूषण में वेडिंग लगाओ, स्त्रियों के आभूषण, ऑर्नामेंट्स इंग्लिश में। सबसे पहले महिलाएं सिर के जो आभूषण है, बस याद भी ऐसे करना है। वैसे देखो मैं चाहूं तो वैसे तो एक साथ भी पढ़ सकते हैं आप, सिर और मस्तक इनको आप एक साथ ही पढ़ लेना भले ही, कोई बात नहीं, क्योंकि ये रहा सिर और यही मस्तक, ये एक ही साथ पहने जाते हैं। तो जो जो आपको आते हैं उनको अंडरलाइन मत करना, वो तो आपको याद है। जैसे सबको पता है ये बोर या बोल या बोरला क्या होता है, यहाँ पहना जाता है जहां मांग भरी जाती है ना वो। फिर मोडिया, रखड़ी सेट, ये सारे यहीं पहनना, पूरा रखड़ी सेट बना कराया बोले मैंने ना, बिल्कुल। मोडिया, रखड़ी सेट, झुमका, शीश पुल, वैसे नाम से पता चला शीश के ऊपर शीश पुल, मेमंद, टिकड़ा, वैसे यहाँ टीडी बल्लो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार टीडी बल्लो को पूछा जा चुका है। गेडी और गोफण, ये दोनों नए नाम है, वेरी इंपॉर्टेंट है। ये कुछ एक दो नाम याद करना पड़ेगा, बाकी बार बार प्रैक्टिस करो। और खूब सारी लड़कियां जिन्होंने नाम सुन रखे हो तो उससे काफी इजी बन जाएगा। मस्तक पे भी है मोड़ी, फूल, बोरला, बोरला यहां पर भी है, यहां पर भी, तभी तो मैंने कहा ना दोनों को एक साथ पढ़ लो आप, तो इनको एक साथ ही पढ़ लो बस, क्योंकि ये वैसे भी एक साथ ही पढ़े जाते हैं। मोली, फूल, बोरला, टीका, फिणी, झेला, सुरमांग, मांग टीका। वैसे मांग मांग जहां पर भी आ रहा है ना वो सब सिर के ही है, चाहे मांग पहले आए चाहे मांग बाद में आए। तावीत, बिंदिया सब इजी है, बिंदिया टीका तो एक ही बात है। दामनी, सांकली, खेचा, हालरो, ये आदिवासी महिलाएं पहनती है। सेलड़ो, सोहली, सारासरी, काचर, ये सब के सब महिलाओं के। अब इसमें क्या करें, एक इलाज है, बार बार प्रैक्टिस करो और कुछ जो इजी है उनको मत याद करो, तो वैसे ही पता है आपको, सबको पता है कि भाई बिंदिया क्या होती है, टिकिया क्या होती है, ये बोरला है बोर क्या होता है, सांकड़ क्या होती है, रखड़ी क्या होती है, तो सब पता है। वो तो वैसे जैसे कि मेमंद है, ऐसे कुछ डिफरेंट नाम याद कर लो। बाकी शीश पुल वगैरह सब याद है, क्योंकि शीश पुल सिर पे पहने जाते हैं। सुरमांग संबंधित जितने भी है वो सब सिर पे पहने जाते हैं। कोई पांच सात करने पड़ेंगे, बाकी सब याद हो जाएंगे, ठीक है। ये हो गए। फिर नेक्स्ट है कान के, वेरी इंपॉर्टेंट है कान के। इसमें कर्ण फूल है, पीपल पन्ना है, फूल झुमका है, अंगूठिया है, झेला है, गुर्दो है, लटकन है, बाली, टॉप्स, पत्ती, सुरलिया, है ना, बिल्कुल सुरलिया की तेरा सुर बहुत अच्छा है, कानों से सुना जाता है सुरलिया, बहुत बार पूछा गया है सुरलिया, तो सुर का पता कानों से चलता है, सुनेंगे जब, ठीक है। कानों से कर्ण फूल, पीपल पन्ना, फूल पन्ना वेरी इंपॉर्टेंट है, झेला जानते होंगे। मोर फवर, ऐसा मान लो कि मोर बहुत सुंदर गाता है, मोर, तो मोर और सुर सब एक ही है। जाले, बारेट, एरेन, है ना, ओंगटिया, एरेन का मतलब रेन, ये पूछा गया था, रेन का मतलब बारिश होती है भाई, रेन का मतलब बारिश होती है, और बारिश जब होती है तभी तो मोर बोलता है, तभी तो उसका सुर प्यारा लगता है, ठीक है, ये सब बातें। औंगनिया है, कुंडला है, लूंग जानते होंगे, पूजी है, टोटी है, टोटी पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट टोटी, ठीक है। कान है, कान टोटी, यार एडजस्ट कर लेना कैसे करके। और बूजली, बचूरिया, पाटीसुलिया, जमेला, जूठना, सोरंग पत्ता वेरी इंपॉर्टेंट है, क्लास और माकड़ी, ये सब कान में लटकन तो वैसे यहाँ कान में लटकाई जाती है। ये सब बातें हैं जिनकी बाली है, बाली लटकाने वाले टॉप्स पहनती है लड़कियां, है ना, फूल पत्तियां, फूल झुमका, ये सब एक जैसे ही है। कोई मेरे हिसाब से झाले वगैरह, झाले में बोल दो चाहे वो क्या बोलते हैं झेला बोल दो, ये तो एक ही बात है। तो ये वैसे ही आपको याद हो जाएंगे मेरे हिसाब से। इन सब का बहुत जमेला है, है ना, तो वेरी इजी है, क्योंकि जमेला कानून से होता है, कोई बात सुनी जाती है तभी तो पता चलता है कि बहुत जमेला, जमेला का वरना पता कैसे चले, ठीक है। तो ये सब कान हो गए। नाक में भाई भोगली, नथ वेरी इजी है, बारी, कांटा, कांटा जानते हैं, छोटा सा बोले कांटा कराया मैंने, लड़कियां सब समझती है, वेरी इजी पड़ेगा उनके। चुनी, लूंग, बुलाका वेरी इंपॉर्टेंट है, चौप वेरी इंपॉर्टेंट है। अब यहां समझना, एक तो चौप है, आगे पढ़ेंगे अपन चौप, उसमें एक बिंदी लगी हुई है, ये बिना बिंदी की ये चौप है, ये नाक में पहनी जाती है। बलनी, लटकन, लटकन यहां पर भी है और लटकन कान में भी लटकाई जाती है, नाक में भी लटकन होती है, वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों ध्यान रखना। प्रश्न आ सकते हैं और ये ऐसे ही प्रश्न अब आने आते हैं कि भाई लटकन पहनी जाती है नाक में, कान में, नाक में कान दोनों में, तो नाक में कान दोनों में सही होगा, ठीक है, ध्यान रखें। बेसर, कोको, खिवण, भंवरियो, वैण, भलको, देखो यहां पर था अपने वो टीडी भलको कहां पड़ा था, वो मेरे हिसाब से मस्तिष्क पड़ा होगा, और ये टीडी भलको, टीडी भलको सिरिया मस्तिष्क पर है और यहां पर ओनली फॉर भलको है, ये नाक में है, ठीक है ना। कुछ ये सिमिलर वर्ड जो है ना, प्रश्न यहीं से आते हैं, मतलब उनका काम है, क्योंकि बच्चे रट लिए सबको, तो उनको पता है कि कंफ्यूजन कहां पैदा हो सकता है, वो ध्यान रखना, ठीक है। ये नाक के हो गए। फिर दांत के तो हंड्रेड हंड्रेड परसेंट घोट के पी जाना, यही मैं कहना चाह रहा था कि वो चौंप है, वहां पर क्या था, यहां पर देखो, यहां पर नॉर्मल चौप है, चौप, जबकि यहां पर क्या है, यहां पर चौंप है, चौंप।
तो चौंप, क्योंकि दांत में भी चंद्र बिंदु या बिंदु है, दांत कैसे लिखते हैं, बिंदी या दांत, ये दांत में ही खूब सारी पहले महिलाएं पहनती थी। तो वो एक तो रखन वेरी इंपॉर्टेंट है, चौंप चौंप चंपू ये तो एक ही नाम है, चौंप ही फेमस है, ये तो मिलते जुलते नाम पूछ लिए गए थे एक दो बार, इसलिए मैंने तीनों लिख दिए। एक है धांस, ठीक है, और मेक, ये सारी बातें ध्यान रखना। रखन चौंप धांस मेक, रखन चौंप धांस मेक, चार ये दांत के न जाने कितनी बार प्रश्न आ चुका है, दांतों में पहना जाता है स्त्रियों के द्वारा। फिर एक कंठ, कंठ थमणियो थेडियो तेडियो, ये तीनों बातें पूछी गई हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये थेडियो पेडियो थमडियो डियो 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 है ना, जितने भी डियो, ये सब कंठ में पहने जाते हैं, ठीक है। आड जानते होंगे, आड पहनी जाती है, कंठ या गला एक ही बात है भाई, इनको भी एक साथ पढ़ा जा सकता है। कंठ ये रहा कंठ, ये गला, ये छाती, पूरा एक ही जगह पहना जा सकता है, एक ही चीज है ये। छठा सातवां भी एक ही साथ है, पढ़ सकते हो आप। फिर है मुठिया, झालरा, हालरा, खाटड़ा, ठूसी जानते होंगे, ठूसी सुना वर्ड है। चंपाकली, मादलिया जानते होंगे, मादलिया पहनते हैं, मादलिया पुरुष भी पहनते हैं, ठीक है। अब गले या छाती में पहना जाता है, ये बहुत ज्यादा है, वैसे एक ही बात है पूरे के पूरे एक साथ याद कर लेना। हमेल, खंगवारी, मादलिया, देखो मादलिया एक ही बात है चीज। रामनामी, रामनामी आगे भी आएगा। तुलसी, बजटी वेरी इंपॉर्टेंट है, बजटी पूछा गया है, पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि शहर या जनजाति की स्त्रियां पहनती है बजटी, ध्यान रखें बजटी क्या है, स्त्रियों के द्वारा पहना जाने वाला, शहर या जनजाति स्त्रियों द्वारा पहना जाने वाला। फिर आएगा कि बजटी कहां पहना जाता है, गला, छाती या फिर कंठ में, तीनों ही सही है, ठीक है, ये ध्यान रखना। हांसली भी यहीं पहनी जाती है। तिमणिया, थार तिमणिया गढ़वाई दी, वही बस एक कंठ या छाती है। पोत, चंद्रहार, कंठहार, ये हार हार वाले तो वैसे याद हो जाएंगे क्योंकि हार तो सारे यहीं पहने जाते हैं, रानी हार। अब ये हार तो याद भी नहीं करना, देखो यही तो मैंने कहा ना, ये सब एक भी याद नहीं करना, सब में हार लगा हुआ है, तुम वैसे समझ जाओगे, ठीक है। हांकर, हांकर का मतलब वो सांकर ही है, वो हांकर भी सांकर जैसी है, हो गया याद। सरी जंजीर भी वही है, जंजीर हांकर हो गई, ठीक है। फिर पंचलड़ी, खुंगाली, कंठमाल हो गया, कंठे पहन जाती कंठी हो गई। झालरो हार हो गई, ठीक है ना, मोहरन, कंठसरी हो जाएगी। चौकी, चौकी भी गले में पहनी जाती है भाई, चौकी करा के, ठीक है। जुगावली, थामणिया, थामणिया तिमणिया एक ही बात है, ठीक है। नीबोरी, मटर माला, माला जितनी भी है मालाएं सब की सब कहां पहनोगे, गले में। मंडली और गलपटन भी हो गया। मतलब मैं जितने गोले बना दिए मादरिया, ये तो सब मैंने बना दिए हैं, पीछे जो बचे हैं कोई चार पांच बचे होंगे वही याद करना, बाकी जितने भी गोले बनाए हैं वो आपको याद है।
वो सब जितना भी हार है सब गले या कंठ पहने जाते हैं। जितनी भी मालाएं हैं कंठ या गले पहनी जाती है, चौकी माला, मतलब सब कुछ वेरी इजी है। कोई आठ दस मुश्किल से याद करना है, ज्यादा जोर नहीं आएगा, ठीक है ना। बस तभी तो मैंने कहा ना कि आप पहले मेरा तजुर्बा, जैसे मैं हम लोग याद करते हैं वैसे आप मेरी थोड़ी मेहनत को सुन लो, उसके बाद नोट्स बनाना ताकि इजी पड़े, क्योंकि याद भी तो करना है हमें, ठीक है। एक बार इसीलिए सुना करो पहले। नेक्स्ट की बात करूं तो वह बाजू, बाजू ये बाजू में जो पहनी जाती है, तो बाजू में ठड्डा है टड्डा, आरत, अनंत, तकमा, बाजूबंद याद करने की कोई जरूरत नहीं है, याद हो गया। चुड़ला भी पहनेंगे, बाजू में पहनेंगे, गजरा, ठीक है, हारपान, नवरत्न, बट्टा, ध्यान रखना टड्डा बट्टा दोनों टेटेड, आधा टेड है, सॉरी आधा आधा इसमें टे है, एक, एक जैसे ही है, याद कर लेना। अब एक कलाई या हाथ एक ही बात है, कलाई वैसे ये दोनों ये भी एक साथ पढ़े जा सकते हैं, पूरे कलाई से लेके हाथ तक पहने जाते हैं। ये अब सीधी सी बात है, चूड़ियां पहनी जाती है, बंद, पछेली, पट, फूदना, माकड़ी, कंकण, नोगरी, चूड़ा, हथफूल, हथपान, ये तो हाथ में पहनेंगे। गोखरू, बंगड़ी, गजरा हाथ में पहना जाता है। पाटला, पहुंची, कंगन हाथ में पहने जाते हैं। चूड़ी, कड़ा सब हाथ में पहने जाते हैं। बलिया हाथ में पहना जाता है, पंछिया। ये मतलब काफी सारे नाम आपको याद हैं, कुछ ही याद करने हैं, बाकी ज्यादा मुश्किल नहीं है। ये बाजू, हाथ या कलाई पर पहने जाने वाले जो आभूषण है महिलाओं के द्वारा। कमर तो हमेशा तगड़ी होती है महिलाओं की, ठीक है ना। शुरू शुरू में जब शादी तक नहीं होती जब तक तो फिर भी फिट एंड फाइन, उसके बाद तो समझ गए आप। कमर का कमरा बना लेते हैं, तो कमर होती है तगड़ी, और ये तगड़ी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार प्रश्न आ चुका है। कमर हमेशा क्या होती है? तगड़ी। करधनी, कणकती कहां पहनोगे? बच्चे, छोटे बच्चे पहनते थे कणकती, बिल्कुल। जंजीर कणकती जैसी होती है। कंदोरा, तकड़ी, अच्छा तगड़ी तगड़ी तो एक ही बात है, कह रही तो लिख दे लीजिए, कोई बात नहीं। सकटा, कंदीरा, झालोरा और सांवली, ये सब कमर के आभूषण है महिलाओं के। फिर है पैर, पैर में पाइजे पहनती हैं, पेंजनिया पहनती हैं, छलकड़ा, अणवट, टणका। टणका क्या होता है कि बड़ा टणका आदमी है भाई, पैर बड़े टणके हैं इसके, तो ध्यान रखें टणका बहुत बार पूछा गया है, क्योंकि पेपर सेटर भी अपने जैसे ही लोग होते हैं, मजा आता है कुछ प्रश्न ऐसे पूछने में। कमर होती है तगड़ी और पैर होते हैं टणके, मतलब पैर अगर टणके हैं मजबूत, टणका मारवाड़ी वर्ड है कि आदमी बड़ा टणका है, मतलब मजबूत हट्टा कट्टा है, तो पैर होने चाहिए टणके और कमर होनी चाहिए तगड़ी, ठीक है ना। चाहे किसी को पसंद आए या ना आए, कमर तो तगड़ी होगी। हीरा, हीरानमेन, लछने, लंगर, ठीक है। अब लंगर है, कि आज तो वहां पर लंगर है, पैरों से चल के जाओगे छोड़ोगे नहीं। टांका, छड़, घुंघरू पेड़ में बांधते हैं, तेधड़, आंवला, कड़ा, जोड़, सुना होगा आंवले कड़े, ठीक है, आंवले कड़े, कड़े हाथ में ही पहनते हैं तो कड़े पैर में ही पहनते हैं। नेवरी, नुपुर, जहर, पायल, झांझर, है ना। टणका जी भी तो क्या रिपीट, ये टणका टणका जी भी एक ही बात है। तोड़ा छोड़ा, बिल्कुल तोड़ फोड़ तो हो जाती है पैरों से पहन के जाओगे तो। कंकणी है, माटली है, भांक है, चीका है, ये सब जो है वो पैर में ही है, पैर में ही चीख पैर से निकलती है जब कहीं चलते हैं तो दर्द होता है, कोई कांटा चुभ जाए और चुभ जाए तो वो वाली बात है। अब महिलाओं के पैर की अंगुली के बड़े अलग से पहना हुआ है, बिछिया पहनती है, बिछिया, गोर, पगपान, फोलरी, माछली, वेटी, चुटकी, अंगूथड़ो, अंगूथड़ो, अणवट, गोलिया, ये सब पैर की अंगुली में पहने जाने वाले। बताओ लड़कियों के बड़े कमाल है, ठीक है। तभी तो इनको जो है ये सोना चांदी ये इनके प्रिय हैं, डायमंड, ठीक है ना, क्योंकि बहुत पसंद है इनको, इसलिए नहीं इनकी ज्यादा बनाए। हाथ की अंगुली में छल्ला, अंगूठी, मुंदड़ी, बीटी, दामना, हथपान, छड़ा, छाप, अरसी, अंगूठे होते हैं, ये सब पवित्री, ये सब हाथ की अंगुली में, पैर की अंगुली में, न जाने पूरे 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 इनके आभूषण है, ठीक है ना, हर जगह। पुरुषों के ज्यादा नहीं आभूषण, अपने कम ही है, वस्त्र अच्छे थे इनके, पुरुषों के आभूषण कम ही है। एक तो सिर पर पगड़ी जो पहनते हैं ना ये, तो पगड़ी को सेट करने के लिए पगड़ी के ऊपर बड़े शानदार सजाते हैं ये, सरपेच, तुर्रा कलंगी, है ना, माला बंद, ये थोड़े छल्ला, मोती अक्षत, ये सब लगा के पगड़ी को तैयार करते हैं। ये तो मैंने वो वर्ड लिखे हैं जो आपको सुने हुए हैं। वैसे पगड़ी पे क्या क्या पहनते हैं? सरपेच, रतन पेच, तुर्रा कलंगी, माला बंद, डुगडुगी, डुगडुगी सुन रखा होगा, खरपोश, छल्ला, मोती अक्षत, ये सिर पर पगड़ी के, पगड़ी के ऊपर पहने जाते हैं ये, ठीक है ना, ओके। अंगुली में तो बस अपने बींटी पहन लो और मुदड़िया पहन लो, यही है बस। कलाई पर कड़ा पहन लो, कनकना या कनाना, बस दो ही है, कनाना या कनकना एक ही बात है वो। कान में लौंग पहन लेंगे, लौंग या लौंग कर लो, एक ही बात है। लौंग है, मुर्कियां, काना में पहले मुर्कियां, झाले, बालियां, छेड़कड़ी, बरी बली, है ना, मादी कड़कम, मोती चौकड़ा। और वैसे पुरुषों से आते भी कम ही है, महिलाओं के महिलाओं के ज्यादा आते हैं। गले में चैन व पेंडल पहन लेते हैं। मादलिया, मैंने कहा हाँ मादलिया आता है, और रामनवमी, मैंने दोनों आपको टिक कराए थे। मादलिया और रामनवमी महिलाओं की, महिला भी पहनती है तो ये भी पहनते हैं, दोनों ही गले के हैं, ठीक है। ताबीज हैं, जंतर हैं, ताबीज जंतर तो खैर एक ही बात हो गई। बलेवड़ा, गोप और गलसर, ये इनके हो जाएंगे।
एक चौथ भी है भाई, साइड में लिख लेना चौथ। ये सीने, कमर और पेट पर लपेट कर पहनते हैं, उसे बोलते हैं चौथ। ये नोट करके लिख लेना अलग से, ये कोई बड़े एग्जाम आया प्रश्न मैं लिख दिया साइड में, क्या पता कभी अपने आ जाए तो लिख लेना ये वाली चीज भी। चौथ कमर पर, फिर वापस वो आएगा चौथ, कमर पर चौथ पहनते हैं। कमर साल या जार कमल, वैसे चाहो तो वहां लिख लिया, वरना चौथ कोई दिक्कत नहीं है, लिख लिया। पैर में टोडर या छैल खड़ा, ठीक है, और बाजू में भुजबंद। ये कुल मिला के पुरुषों के अपने छोटे थोड़े से हो गए। बच्चों के सबसे इंपॉर्टेंट है, बच्चों में आया था कणकती। छोटे बच्चों को भी आपको पता है, जो अपन छोटे थे, मेरी मम्मी तो मुझे अभी भी दिखाती रहती है, चांदी के छोटे छोटे से कड़ू ले कड़े होते हैं, पैरों के अलग हाथों के अलग और होते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं, इतने छोटे छोटे, अब तो लगता है कि इतने छोटे थे अपन, है ना। तो बिल्कुल, तो बच्चों के आभूषण है जो कंठ में पहनी जाती है हांसली, कंठ में बच्चों को पहनाते हैं हांसली। और हाथ व पैरों में कड़ूले, हाथ व पैरों में दोनों में कड़ूले होते हैं, पैरों के छोटे छोटे, हाथों के छोटे छोटे कड़ूले कड़े होते हैं, या फिर पेंजनी या झांझरिया भी होते हैं। ये पतली सांकड़ी जैसे घुंघरू लगे होते हैं ना छोटे बच्चे के पहना देते हैं ताकि वो चले, जब टन छम छम की आवाज आए, जो ही बच्चा ज्यादा चलता है, जब चलना शुरू होता है छः सात महीने का, तब उसकी पतली सी वो पहनाते हैं। ये आप सब ने पहनी होगी, चांदी की मोस्टली होती है, ठीक है, सोने वोने की तो नहीं पहनाते अपन को, सस्ता ही भरते हैं, चांदी की पहनाते हैं। कानों में मोती या लूंग, ठीक है, पहना सकते हैं। और कमर पर कणकती वेरी इंपॉर्टेंट है, ये कप किसी की हो सकती है, सूती उसके रस्सी की जो होता है धागा उसकी बना देते हैं। कणकती पेट के ऊपर ऐसे कमर पर बांधी जाती है, कणकती होती है, वेरी इंपॉर्टेंट है। कणकती या कंदोरो बच्चों की कमर पर बांधी जाती है, जिसको अपन और कमर पर सांकली या तगड़ी बांधते हैं। कमर तो मैंने कहा तगड़ी होती है, तो तगड़ी या सांकली भी जो है बच्चों के भी बांधी जाती है। हो गया कंप्लीट। अब थोड़ा आभूषण, ऊंट के भी आभूषण होते हैं, लगे लिख लेते हैं, क्योंकि और तो फिर किसी का आभूषण फेमस नहीं है, बस जो है वो अपने यही थे। गोरबंद ये ऊंट के गले का आभूषण है, और मोरखा, तंग और मोहरा ये ऊंट के मुंह का आभूषण है। ये तो ऊंट के गले का आभूषण है गोरबंद तो, और मोरखा, तंग और मोहरा ये ऊंट के मुंह है जो होता है ना, मुंह के ऊपर पहनाए जाते हैं। और एक है परचनी, ये ऊंट की पूंछ को सजाया जाता है। तीन ऊंट के हैं, गोरबंद, मोरखा, तंग या मोहरा या परचनी। ये ऊंट को श्रृंगार जब ऊंट का किया जाता है तब ऊंट के भी आभूषण है। अब ऊंट पे आप बैठे होंगे, ऊंट की पीठ थोड़ी उबड़ खाबड़ होती है, अपन उस पर बैठ नहीं सकते ऐसे तो, लेकिन बैठने के लिए बड़ा शानदार गद्दीदार सीट बनाई जाती है ताकि वो अपन को थोड़ी चुभे नहीं और अपन उस पर बैठ सकें। जो उसका कुबड़ होता है उसको साथ में लेके बांधते हुए मजबूत, फिर हिलता भी नहीं है, नीचे से पट्टा लेके ऐसे बांध देंगे। तो ऊंट की उबड़ खाबड़ पीठ पर बैठने के लिए मेल खुरी, ऐसा मान लो याद करने का तरीका यही है कि ऊंट पर बिना इसके बैठ जाएंगे तो मेल लग जाएगा अपने, तो मेल खुरी जो होती है वो ऊंट की पीठ के ऊपर बांधी जाती है। तो ये चीजें ध्यान रखनी है, वेरी इंपॉर्टेंट है। कैसा लगा सेशन जरूर बताना, बहुत सुपर डुपर है आभूषण, इनको आपको थोड़ा ढंग से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है ना, आभूषणों की, क्योंकि आभूषण जो है इसमें ये कंप्लीटली लर्न करने वाले ज़्यादा है, लर्न ही लर्न करना पड़ेगा, याद याद करना है। इसकी एक ही तरीका है, कम से कम 10 से 20 बार पढ़ लो, मैं तो यही कहूँगा 10 टू 20 टाइम्स पढ़ सकते हो तो पढ़ लो, बार बार रिवाइज करो। आज के सेशन से 3 से 4 क्वेश्चन आने पक्के हैं हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, चाहे किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए आप किसी एग्जाम की तैयारी कर लो, 3 से 4 प्रश्न आएंगे, पक्की बात है।